Hello guys, welcome back to Entri. मैं आपका क्वांट फैकल्टी संदीप कुमार एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं एंट्री के इस यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम डिस्कस करेंगे SBI PO memory based question. तो इस पूरे सेशन में हम जो आज के आपका डिफरेंट नंबर ऑफ शिफ्ट रही हैं तो उनके मेमोरी बेस्ड हमने क्वेश्चंस पेपर आपके लिए लेके आए हैं। इसमें कंप्लीट क्वांट के 35 क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। स्टार्टिंग करते हैं। सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे 5 क्वेश्चन नंबर सीरीज के देखने को मिले थे। यहाँ पे जिसकी आपकी कैलकुलेशन स्पीड काफी अच्छी थी या जिन्होंने अच्छे से प्रैक्टिस की थी वो इन 5 क्वेश्चंस को विद इन 1 मिनट बना सकता था। काफी इजी क्वेश्चंस थे। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन से। तो यहाँ पे आपकी मिसिंग नंबर सीरीज थी। एक चीज आप ध्यान रखो कि आज पर्टिकुलर शिफ्ट में एक शिफ्ट में 3 से 4 सेट के पेपर देखने को मिले हैं। तो आपने कभी एनालिसिस में ये देखा हो कि रॉन्ग नंबर सीरीज आई है और मैं आपको मिसिंग करा रहा हूं, तो ये डिफरेंट डिफरेंट शिफ्ट जो सेट्स हुए हैं उसमें से मेमोरी बेस्ड निकाला गया है। ठीक है, कोई एग्जैक्ट पेपर आप सभी को पता है आउट नहीं होता, तो एक मेमोरी बेस्ड पेपर है। क्लियर है? तो यहाँ पे सबसे पहले अगर हम बात करें इस क्वेश्चन पे, फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है, 6 7 16 51 208। इस सीरीज को सबसे पहले देखते ही आपके माइंड में एक चीज आएगी कि इस सीरीज में कहीं ना कहीं कैलकुलेशन हो रखी है, यानी मल्टीप्लीकेशन की है, क्योंकि एडिशन होता है तो इतने बड़े नंबर एक साथ इंक्रीज नहीं हो रहे। देखो सबसे पहले 6 से 7 जा रहा है, तो यानी मैं कह सकता हूं कि 6 से मैंने 1 से मल्टीप्लाई की, उसमें 1 ही ऐड कर दिया, 7 हो गया। 7 से 16 गया, मैंने इसके 2 से मल्टीप्लाई की 14 और प्लस 2 किया 16 हो गया। सेम यहाँ पे 16 से 51 गया, तो 16 की मैंने 3 से मल्टीप्लाई किया और 3 ऐड कर दिया तो 51। यानी इसकी यहाँ पे 4 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना बनेगा, यहाँ पे 204 और 4 ऐड करोगे तो 208। यानी यहाँ पे कितना आएगा, 5 से मल्टीप्लाई करके 5 ऐड कर दो। अब देखिए इसको करने का एक सिंपल तरीका मैं बताता हूँ। अगर 5 को आपको लगता है कि वैसे तो ये सिंपल हो जाएगा, 8 5 40 और 5 दूनी 10 1040। अगर आपको लगता है कि भाई नहीं इस तरीके से मुझे थोड़ा सा टाइम लगेगा तो 208 है, इसका 10 गुना कर दो, यानी 2080 इसका हाफ कर दो 1040, और 1040 में 5 ऐड करोगे तो यानी 1045। तो ये क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सेकंड में क्या दे रखा था, सेम आपको सीरीज को देखते हुए आपके माइंड में ये चीज आएगी कि हाँ यहाँ भी कहीं ना कहीं मल्टीप्लीकेशन हो रही है। 10 से 20 गया, यानी मैं कह सकता हूँ कि इसकी 2 टाइम मल्टीप्लीकेशन हुई है। यहाँ पे दे सकते हो कि 3 टाइम मल्टीप्लीकेशन हुई है और यानी यहाँ पे 5 टाइम्स हुई है। तो आपके माइंड में पहले तो ये आया है कि 2 हुआ 3 हुआ, यहाँ तो 4 होता तो कंटिन्यूस सीरीज बन सकती थी, लेकिन 5 हुआ है तो 2 3 5 ये नंबर्स देख रहे हैं, आपके माइंड में ये चीज आएगी कि प्राइम नंबर की मल्टीप्लीकेशन हो रही है, यानी कि यहाँ पे कितना आएगा 7। तो 7 की मल्टीप्लीकेशन करोगे 307 कितना है 2100, तो 2100। अगर आपको कंफर्म करना है तो इस नंबर को आप कितने से मल्टीप्लाई किया, देखो 2 प्राइम नंबर होता है, फिर 3 होता है, फिर 5, फिर 7, 9 नहीं होता, 11 होता है। तो 11 से मल्टीप्लाई करो, 2 0 एज it is, 11 एकम 11, 1 कैरी, 11 दूनी 22 1 23, यही सेम नंबर आ रहा है। तो यानी यहाँ पे प्राइम नंबर्स की मल्टीप्लीकेशन का आपको देखने को मिला था। काफी इजी था, ज्यादा कैलकुलेशन नहीं थी। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
यहाँ पे देखो आपको क्या दे रहा है, 3 8 18 33 और 53। अब आपके माइंड में आएगा कि यार यहाँ तो ज्यादा बड़े नंबर्स नहीं है, तो डेफिनेटली एडिशन या सब्सट्रैक्शन, एडिशन का कहीं ना कहीं डिफरेंस मिलेगा, क्योंकि देखो 3 से 53 गया है तो ज्यादा बड़े नंबर्स नहीं गए, तो डिफरेंस देखते हैं। 3 से 8 गया, 5 का डिफरेंस हो रहा है, 8 से 18 गया, 10 का डिफरेंस आ रहा है, 18 से 33, 18 प्लस यहाँ पे कितने का जा रहा है, 18 प्लस 5 कितना होता है, यहाँ पे अगर हम बात करें तो 23 और 10 33, यानी 15 का डिफरेंस आ रहा है। क्लियर है। 33 और 53 में 20 का डिफरेंस आ रहा है। तो अब आपको देखते ही पता लग गया होगा कि 5 10 15 और यानी 25 का डिफरेंस आएगा, 25 का आएगा यानी 5 3 8, 5 2 7, यानी 78 क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं मुझे यहां तक बता दो, कोई दिक्कत है आपको, कोई भी ऐसी चीज हो जो समझ नहीं आई। एक मिनट के अंदर आप बना सकते थे, इस ये आप पे डिपेंड करता है कि आपने मॉक कितने सोल्व किए हैं या फिर आपने कैलकुलेशन की स्पीड आपकी कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट, ज्यादा अच्छी है, क्योंकि कैलकुलेशन जरूरी है यहाँ पे। क्लियर है। तो अब यहाँ पे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको देख के क्या लग रहा है कि क्या हुआ होगा, आपके माइंड में एक बार तो थॉट आया होगा कि यार नंबर 12 से 164 328 गया है, यानी कि कहीं ना कहीं मल्टीप्लीकेशन का केस है, माइंड में आया है। तो यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन का केस नहीं है, क्योंकि आपको कोई भी एग्जैक्ट पैटर्न नहीं दिख रहा है। यहाँ पे 3 टाइम तो दिख गया, लेकिन इसके बाद आगे जब आप देख रहे हो तो ये नहीं दिख रहा। क्लियर है। तो यहाँ पे ये चीज आपके माइंड में आएगी, तो हम क्या करेंगे, डिफरेंस चेक करते हैं। तो 24 का डिफरेंस आ रहा है, सीधा दिख रहा है, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो कितने का आ रहा है, 10 में से 6 गए 4 और 7, 7 में से 3 गए 4, यानी 44 का डिफरेंस आ रहा है। क्लियर है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो 80 80 160 होता है, 84 का डिफरेंस आ रहा है। यहाँ पे करें 8 में से 4 गए तो 4 और 16 में तो 32 में से 16 गए तो 16, यानी 164। अब डबल डिफरेंस चेक करो कितना आ रहा है, यहाँ पे 20, यहाँ पे कितना आ रहा है 40, ठीक है, और यहाँ पे 0 और 80, तो यानी 20 दूनी 40, 40 दूनी 80, 80 दूनी 160, यानी 160 का डिफरेंस आएगा। डिफरेंस डबल डिफरेंस में आ रहा है आपका यहाँ पे, ठीक है। तो 432 एंड 324 ऐड कर दो प्रीवियस टर्म में, आपके नेक्स्ट टर्म आ जाएगी। तो 8 4 12, 1 कैरी, 2 2 4 1 5 और 3 3 6। क्लियर है। तो 652 क्या आ जाएगा आपका राइट आंसर आ जाएगा। क्लियर है, कोई दिक्कत? बहुत इजी था। अब बात करते हैं नेक्स्ट और लास्ट सीरीज की। यहाँ पे देखो क्या दे रखा है, 15 23 30 36 41। अब इसमें एक चीज तो कंफर्म है, ज्यादा बड़े नंबर्स नहीं है, नंबर्स बड़े नहीं है, that's mean कि यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलेगा, एडिशन का डिफरेंस मिलेगा। तो 15 से 23 गया, यानी कि यहाँ पे अगर आप सीधा देखो तो 8 का डिफरेंस आ रहा है, यहाँ पे देखोगे तो 7 का डिफरेंस आ रहा है, 23 प्लस 7 30, यहाँ पे देखोगे 6 का और यहाँ देख रहे हो 5 का। तो आपको ऑलरेडी पता लग गया होगा कि 8 7 6 5 यानी टर्म्स है, एक एक कम होता जा रहा है, यानी 4, तो 41 प्लस 4 45। अब मुझे बता दो कि अगर ये सीरीज आपके पास एग्जाम में होती तो आप कितने टाइम में करते? आपका टाइम मुझे जल्दी से कमेंट सेक्शन में बता दो। एक चीज और है, इस पेपर को लेके थोड़ा सा माइंड में काफी बच्चों के ये रहा है कि पेपर का जो लेवल है कुछ ज्यादा ही डिफिकल्ट रहा है, ठीक है। डिफिकल्ट उन बच्चों के लिए रहा है जिनकी कैलकुलेशन स्पीड अच्छी नहीं थी, या फिर आप ये देखो अगर ये 5 क्वेश्चन आपके पास है तो कितने मिनट में, चलो मान लेते हैं अगर एवरेज स्टूडेंट भी हो तो 1.5 मिनट में बना सकते हो इसको, 1.5 मिनट तो आपको लगनी भी नहीं चाहिए, यानी कि कम से कम भी आपके पास 90 सेकंड्स थी इसके अंदर।
1.5 मिनट यानी 90 सेकंड्स। और अगर हर एक क्वेश्चंस की अगर आप देखोगे तो अच्छा खासा टाइम आपको मिल रहा है, करीबन 16-17 सेकंड्स के आसपास टाइम लग रहा है, और इन क्वेश्चंस में 16-17 सेकंड लगेंगे नहीं, ठीक है। तो ये चीज आपके माइंड में थोड़ा सा रखो कि कुछ ज्यादा हार्ड नहीं था, ठीक है। हो सकता है कि सेट वाइज हो सकता है कि कुछ क्वेश्चंस ऐसे रहे हों, कुछ बच्चों को ऐसे, जैसे एक शिफ्ट में पर्टिकुलर फर्स्ट शिफ्ट में ही रॉन्ग नंबर सीरीज भी आई थी, किसी को मिली थी, तो उनके लिए हो सकता है वो डिफिकल्ट भी रहा हो। तो ये कहीं ना कहीं नॉर्मलाइजेशन का देखते हैं आगे क्या फैक्टर रहता है, वो तो आपका रिजल्ट पे डिपेंड करेगा। बाकी ये जिसको मिले हैं ये नंबर सीरीज, उनके लिए तो बहुत बढ़िया चीज रही है ये। नेक्स्ट, अब ये डीआई हमें देखने को मिली थी, डेटा इंटरप्रिटेशन का सेट था। क्या दे रखा था, एक लाइन ग्राफ दे रखा था जो शो करता था नंबर ऑफ स्टूडेंट है जो अप्लाई करते हैं ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए अलग अलग ईयर्स में। जैसे 2012 है तो जो ब्लू लाइन है ये ग्रेजुएशन वाले स्टूडेंट है और ये स्टूडेंट है लाख में है, जैसे यहाँ पे 15 लाख, 20 लाख, 25, 30 इस तरीके से है। तो ब्लू लाइन है ग्रेजुएशन की और ये है आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन की। क्लियर है? तो इस तरीके से आपको डेटा दे रखा था और इसमें 5 क्वेश्चंस थे। तो ये डीआई ज्यादा सिर्फ आपको कैलकुलेशन पे डिपेंड करता है, अब चीजों को कैसे कैलकुलेट करते हैं और कितना शॉर्ट, तो उतना जल्दी आप इसको बना लोगे। सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 6 की। सबसे पहले क्वेश्चन को देखो क्या दे रखा है, What is the ratio of the student who applied for the graduation in 2013, 15 and 16 together to the student who applied for post graduation in 2012, 13, 17? Clear है? तो इसमें सिर्फ आपको एडिशन करना था कि ग्रेजुएशन का रेशियो बताना, नंबर ऑफ ईयर्स आपको दे रखी, इसी तरीके से पोस्ट ग्रेजुएशन। तो आपकी एडिशन करने का तरीका देखो क्या होना चाहिए। सबसे पहले ग्रेजुएशन 13, 15 और 16 में पूछा है, तो 13 में ग्रेजुएशन को आपको पता है ब्लू कलर की लाइन है। तो अब ये जो लाइन्स है ना बीच में, ये आपको एक बार देख लेनी है स्टार्टिंग में। आपको पता है 10 से 15 जा रहा है, बीच में कितनी लाइन है, 1 2 3 4, यानी कि हर एक लाइन एक की है, 1 लाख के ऊपर लाई करती है, ठीक है। तो यहाँ पे 13 में आप ग्रेजुएशन के स्टूडेंट्स को जो देख रहे हो ना, तो कितने हैं, 15 से यहाँ 16 हुआ, 17 हुआ, और ये कितना है, 17.5 है, ठीक है ना। ये चीज याद रखो, ब्लू वाली लाइन है जो पॉइंट बीच में है, ये कितना है, 17.5 है, ठीक है। तो ये थोड़ा ध्यान रखना क्योंकि ये बीच में है। हमारे पास 13 का हो गया, 15 और 16 का और देखना आपको, 15 का कितना दिखा रहा है 20 और 16 का कितना दिखा रहा है 30, तो 30 20 कितना होगा 50, 50 और 10 60, यानी 67.5, यानी 67.5। तो ये हो गया ग्रेजुएशन का रेशियो। क्लियर है? अब हमें पोस्ट ग्रेजुएशन का भी देखना है 12, 13 और 17 में। तो पीजी का अगर हम बात करें तो ये वाली लाइन है, तो 12 में बात करें तो कितने हैं, 20 है, ठीक है। अब इसके अलावा 13 में कितने हैं, 15 है, 20 प्लस 15 यानी 35 हो गए। और इसके अलावा 17 का और चेक करना आपको, तो यानी 15 ये हो गए, 15 30, 30 और 20 कितना हो जाएगा, 50 हो जाएगा। क्लियर है? इतना आपको समझ आया कि मुझे बता दीजिए। अगर ये मैं पॉइंट हटाऊंगा तो इधर जीरो कर देता हूँ, ठीक है ना। मुझे पॉइंट हटाना तो इधर जीरो करना पड़ेगा, मुझे 25 से काट दो, 25 दूनी 50 जीरो। अगर मैं 25 से कैंसिल आउट करूंगा तो 25 दूनी 50 कितना बचेगा, 17, ठीक है, क्योंकि 67 है ना, 17 बचेगा, 25 6 150, 25 7 175, यानी 27 रेशियो 20, बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं मुझे यहां तक बता दो, कोई दिक्कत है ना। अब देखो ये जो चीज है ना, अब आप पूछोगे कि इसमें ज्यादा कुछ नहीं था ना, कोई कॉन्सेप्ट की जरूरत थी, सिर्फ आपको एडिशन करना था। आप जितना जल्दी क्वेश्चंस को एडिशन कर सकते थे उतना ही आप इजीली बना लेते। नेक्स्ट की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 7।
अब क्वेश्चन नंबर 7 को समझना। If in year 2014 20% of the students who applied for the post graduation also applied for the graduation, then the number of students who apply for only for graduation are what percent of the number of students who apply only for a post graduation in the year 2014। यानी कि कह रहा है कि 2014 में जो स्टूडेंट पीजी के लिए यानी पोस्ट ग्रेजुएशन के अप्लाई करते हैं उसके 20% स्टूडेंट वो ग्रेजुएशन के लिए भी अप्लाई करते हैं। तो हमें बताना है कि जो स्टूडेंट सिर्फ ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई करते हैं वो कितने परसेंट है उन स्टूडेंट्स के जो सिर्फ ओनली पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई करते हैं। तो ओनली वाली चीजें ध्यान रखना। सबसे पहले अगर मैं 2014 की बात करता हूं तो पोस्ट ग्रेजुएशन में आप देख रहे हो पीजी में कितने बच्चे अप्लाई कर रहे हैं, 20 लाख, और यहाँ पे ग्रेजुएशन में कितने अप्लाई कर रहे हैं, 25। अब इसने बोला था कि पोस्ट ग्रेजुएशन पे जो अप्लाई कर रहे हैं उसके 20%, यानी पीजी में 20 लाख अप्लाई कर रहे हैं, तो यानी 20 लाख अगर अप्लाई कर रहे हैं इसके 20%, ठीक है, यानी 20 लाख का 20% कितना होगा, 4 लाख, ठीक है, यानी 4 लाख ऐसे बच्चे हैं जो ग्रेजुएशन के लिए भी अप्लाई कर रहे हैं। तो हमें ये बताना है कि जो सिर्फ ओनली ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, हमें पता है कि टोटल ग्रेजुएशन के 25 हैं, लेकिन इसमें से 4 लाख ऐसे भी हैं जो पोस्ट ग्रेजुएशन भी कर रहे हैं, क्योंकि इसने मेंशन कर रखा है। तो 25 में से हमें 4 घटाना पड़ेगा, यानी 21 लाख। तो यानी 21 लाख बच्चे ऐसे हमारे पास जो सिर्फ ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं। क्लियर है ये चीज। अब वो उसका हमें किसके साथ परसेंटेज कैलकुलेट करना था, जो ओनली पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए कर रहे हैं। और हमें पता है कि टोटल 2014 में 20 लाख बच्चे अप्लाई कर रहे हैं पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए, लेकिन ओनली पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए कितने कर रहे हैं, 20 में से 4 घटा दो। 4 क्यों किया, क्योंकि 20% स्टूडेंट ऐसे हैं जो दोनों के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो 20 में से 4 गए कितने बचेंगे, 16। तो 16 गुना परसेंटेज निकालने के लिए 100 कर दो, 4 चौके 16, और यहाँ पे आपका कितना बन जाएगा, 25 हो जाएगा। एक काम करो, कैंसिल नहीं करते हैं इसको, सीधा आप कर दो 2100/16। अब काट लो, अब काट दो इसको, 4 चौके 16 और यहाँ से 5 से कितने, 4 से चला जाएगा क्या, 4 से चला जाना चाहिए। चलो कैंसिल आउट करते हैं, देखते हैं ऑप्शंस में है। चलो 4 5 20 और कितना बचेगा, 1 4 दूनी 8, ओके 4 5 20 चला गया। 525/4% आ रहा ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है। तो इसमें कुछ ज्यादा नहीं था, वही कैलकुलेशन आप सीधा 21/16 इंटू 100 करते। अगर 1/16 की फ्रैक्शन वैल्यू पता थी, अगर इसमें आगे ऑप्शंस में हम कैलकुलेट करनी पड़ती, क्योंकि अगर ऑप्शन में एग्जैक्ट वैल्यू दी होती ना, जैसे ये परसेंटेज भी आगे सोल्व किया होता तो फिर थोड़ा सा ईजी हो जाता, क्योंकि 1/16 की जिसको फ्रैक्शन वैल्यू पता थी तो 5/16 की निकालने में उसको कोई दिक्कत नहीं होती, क्योंकि 16 5 21 होते हैं ना, तो वो उसके लिए ईजी हो जाता। बट ऑप्शन इस तरीके से सेट किए गए थे कि हमें डायरेक्ट कैलकुलेशन ही करनी पड़ती। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की। अब कह रहा है 8 में, if the number of students who apply for graduation in 2011 are 100 by 3% less than the students who apply for the graduation in 2012। Clear है, 11 का डेटा के बारे में बात कर रहा है, क्योंकि हमारे पास डेटा है 2012 से लेकर 17 तक। अब क्या कह रहा है कि if the number of students who apply for graduation in 2011 are 100 by 3% less than the students who apply for the graduation in 2012।
And then the number of students who apply for graduation in 2011 are what percent of the students who apply for the post graduation in 2015। देखो चीज को समझना, सबसे पहले तो हमारे पास 12 का डेटा में से हम 11 का निकालेंगे, क्योंकि इसने बोला है कि जो 12 में ग्रेजुएशन में स्टूडेंट्स अप्लाई करते हैं उसका 100 बाई 3% लेस है, वो 11 में क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं। और जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है अप्लाई करते हैं ग्रेजुएशन में 2011 में, वो कितने परसेंट होंगे जो स्टूडेंट अप्लाई करते हैं पोस्ट ग्रेजुएशन के 2015 में। तो यार सबसे पहले 11 का डेटा निकालो ग्रेजुएशन का। अगर मैं 12 की बात करता हूं, 12 में अगर हम ग्रेजुएशन की बात करते हैं तो कितने हैं हमारे पास, 15 लाख है। क्लियर है। अब आपको पता है कि 2012 में ग्रेजुएशन में स्टूडेंट कितने अप्लाई कर रहे हैं, 15 लाख। ठीक है, ग्रेजुएशन के कितने हैं, 15 लाख है। अब इसका 100 बाई 3% लेस है 11 में, 100 बाई 3% कितना होता है, 1/3 होता है। ठीक है ना, अगर आप सोल्व करोगे तो इसको आपको मिलेगा 33 1/3%, यानी इतना लेस है। इसकी फ्रैक्शन वैल्यू आप सभी को पता है 1/3 है। यानी अगर ये 15 लाख है 2012 में तो 11 में कितने हो जाएंगे, 2011 में ग्रेजुएशन में कितने होंगे, 10 लाख हो जाएंगे, क्योंकि इसका 1/3 कम होगा। 1/3 कितना होता है इसका, 5 लाख, तो 5 लाख घटा दो इसमें से, यानी 10 लाख। तो 10 लाख 2011 में है, उसकी परसेंटेज कैलकुलेट करनी थी जो अप्लाई करते हैं पीजी के लिए 2015 में। तो 2015 में पीजी के लिए 25 लाख बच्चे अप्लाई करते हैं, तो 10/25 गुना 100 कर दो तो कितना आ जाएगा, 40%। क्लियर है, 25 चौके 100, यानी 10 चौके 40%, यानी 40% क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी रहेगा। बहुत इजी क्वेश्चन था, एक बार क्वेश्चन को रीड करने के साथ आप 10 से 15 सेकंड में इसको बना सकते थे आप इजीली, यानी जो डीआई थी डुएबल थी, आप इजीली इसको कर सकते थे। नेक्स्ट की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 9 में। नाइन्थ में क्या बोला है, what is the difference between the average of the students who apply for the graduation over all the year of the average of students who apply for the post graduation over all the years. यानी इनके बीच का तो देखो, सबसे पहले ग्रेजुएशन के तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है वो फाइंड आउट करने हैं, उसकी एवरेज निकालनी है। इसी तरीके से पोस्ट ग्रेजुएशन के टोटल स्टूडेंट्स निकाले, उनके एवरेज निकाल के इन दोनों का डिफरेंस बताना है। देखो इसमें है ना, सबसे पहले आपको जितनी ज्यादा ओरली कैलकुलेशन करते हैं उतना ही आपके लिए इजी बन जाता है। अगर आपको लिख लिख के एक चीज करोगे तो टाइम लगेगा। जैसे यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, सबसे पहले क्या करते हैं, ग्रेजुएशन के निकाल लेते हैं। 12 में अगर बात करें 15 है तो एक बार इसको छोड़ो, ठीक है, क्योंकि 17.5 है, इसको लास्ट में ऐड करते हैं। यहाँ पे 15 था, यहाँ पे 25 था, कितना बन गया 40, ठीक है, 40 20 60, 60 और 30 90, 90 और 25, 90 और 25 यानी कितना हो जाएगा आपका 115। क्लियर है, 115 ये हो गए और 17.5 को इसको ऐड कर दो, क्योंकि हमने 13 को छोड़ा था ना बीच में, इसको ऐड कर दो। 0.5, 7 5 12, 1 कैरी, 11 1 12 और 1 13, यानी 132.5 है। क्लियर है। अब पोस्ट ग्रेजुएशन के भी ऐड कर दो, 20 10 30 5 35, 35 और 20 कितना हो जाएगा यहाँ पे 55, 55 और 5 कर दो 60, 60 20 80, 80 और 20 100, और 100 में 15 ऐड करोगे यानी कितना बन जाएगा 115। तो ये हो गया 115। क्लियर है, इतना समझ आया आपको।
अब आप बच्चे कहाँ गड़बड़ करते हैं कि इन दोनों की एवरेज बोला है ना, तो 1/6 से इसको डिवाइड कर देंगे क्योंकि 6 साल है। हम यहाँ नहीं करेंगे, हम इस सीधा डिफरेंस निकाल देते हैं। कितना आ रहा है, 15 + 17 32 होता है, यानी 17.5 का इन दोनों के बीच में डिफरेंस आ रहा है। अब इनकी एवरेज निकालो, यानी अब इसको 6 से डिवाइड कर दो तो 6 3 18, यानी अप्रोक्सीमेटली 3 के आसपास आ जाएगा, 3 लाख, यानी option number C, that's it. क्योंकि ऑप्शन यहाँ पे एक चीज ध्यान रखना, अप्रोक्सीमेटली बोला है तो अप्रोक्सीमेटली आप अप्रोक्सीमेट ही करना है, क्योंकि यहाँ पे एग्जैक्टली डिवाइड नहीं होगा, 2 पॉइंट समथिंग आएगा, यानी 9 के राउंड आएगा, क्योंकि 17.5 है तो इसको डिवाइड करोगे तो आपको पता है 6 से 3 टाइम 18 कटता है तो 2.9 के राउंड आ जाएगा। तो अप्रोक्सीमेटली में इसको हम 3 ले सकते हैं, ठीक है। ऑप्शन में भी है और इसके नियर बाई और कोई वैल्यू नहीं है, 2.5 आप ले नहीं सकते। तो ये चीज इसमें शॉर्ट कहाँ हो जाती है आपका क्वेश्चन कि जो ये डिफरेंस था ना, ये डिफरेंस यहाँ पे आपको ध्यान रखना था, या फिर दूसरा अल्टरनेट मेथड ये था कि आपको ग्राफ में देखना था कि सबसे ज्यादा वैल्यू किसकी आ रही है। आप देख रहे हो कि सबसे ऊपर ग्रेजुएशन ही रहता है तो उनका डिफरेंस भी ले सकते हो, बट उसमें कंफ्यूजन बहुत ज्यादा होती है, बहुत बार आप फंस सकते हो। तो मेरा पॉइंट यहाँ पे यही है कि ग्रेजुएशन को एक साथ ऐड कर लो, क्योंकि 10, 15, 20 को वैल्यूज को ऐड करने में ज्यादा टाइम नहीं लगता। जैसे 10 लाख हो गया, 25 लाख हो गया, 35 लाख हो गया, तो ये वैल्यू ओरली ऐड कर सकते थे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10th की बात करते हैं। 10th में आपको क्या दे रखा है, यहाँ पे आपको बोला है if 45% of the students who apply for the graduation in 2015 are girls and the ratio of girls who applied for the graduation in 2015 to the girls applied for the post graduation in 2017 is 4:5, then find the number of boys who applied for the post graduation in 2017। देखो क्वेश्चंस को थोड़ा सा घुमा रखा है, आपसे पोस्ट ग्रेजुएशन के बॉयज पूछे हैं और यहाँ पे देखो पोस्ट ग्रेजुएशन 2017 में हमें पता है कि बॉयज प्लस गर्ल्स की वैल्यू दे रखी है। बॉयज निकालोगे तो इसके लिए हमें गर्ल्स चाहिए, गर्ल्स इस रेशियो में दे रखे हैं जो किसके साथ कंबाइन कर रखा है 2015 की गर्ल्स के साथ। देखो इसने बोला कि 2015 में जो ग्रेजुएशन करते हैं उसमें 45% गर्ल्स हैं, तो 2015 में ग्रेजुएशन करने वाले बच्चे कितने, 20 लाख हैं, ठीक है। इसमें 45% क्या है, गर्ल्स है, तो यहां से हमारी गर्ल्स की वैल्यू आ गई 2015 में, और जिसकी रेशियो दे रखा 4, क्योंकि इसने बोला ना कि 2015 में जो गर्ल्स हैं उसका रेशियो दे रखा है 2017 की गर्ल्स के साथ, तो यानी ये पूरी वैल्यू कितने की है, 4 की है, हमें कितने की निकालनी, 5 की, क्योंकि हमें 2017 में गर्ल्स पता करनी है ना कितनी होंगी, तभी तो हम टोटल में से गर्ल्स माइनस करके बॉयज निकाल पाएंगे। तो यहाँ पे निकालो 20 5 100, 5 से 5 कैंसिल आउट कर दिया, यानी 45/4। तो 45/4 आगे इसको सोल्व मत करना कहीं पॉइंट्स में आप निकालने बैठ जाओ, अभी निकालने की जरूरत नहीं है। यानी ये इतनी नंबर ऑफ गर्ल्स हैं कब, आपके 2017 पीजी में। अगर 2017 पीजी की बात करें टोटल 15 लाख है, तो उसमें से अगर मैं गर्ल्स माइनस कर दूं 45/4 तो मुझे बॉयज मिल जाएंगे। क्लियर है इतना? अब यानी कि एलसीएम कितना आएगा यहाँ पे 4, यानी 15 चौके 60, 60 में से 45 घटा दो आप, कितना 15/4 आ जाएगा। अब इसको सोल्व कर लेना आप आगे, 15/4 यानी कि 4 3 12 यानी 3.75 लाख आपके बॉयज आ जाएंगे। क्लियर है? तो ये इस तरीके से आपका बन जाता है, ऑप्शन नंबर ये आपका राइट आंसर था। अगर पूरी डीआई की बात करें, हाँ थोड़ा बहुत कैलकुलेशन है, एटलीस्ट SBI PO है तो इतना एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं। अब इतना थोड़ी है कि बिल्कुल डायरेक्ट ही क्वेश्चन आपसे रेशियो के पे पूछ लेगा या फिर इस तरीके से। अब थोड़ा सा पैटर्न SBI भी चेंज करने लगा है, जैसे एक पर्टिकुलर शिफ्ट में 3-4 सेट के पेपर देखने को मिल रहा है, तो इससे क्या होता है कि स्टूडेंट्स के माइंड में एक चीजें बहुत ज्यादा हो जाता है। जैसे एक ही शिफ्ट में एक बच्चे से नंबर सीरीज पूछ लिया मिसिंग और एक से पूछ लिया रॉन्ग, और जो मिसिंग आई है वो बहुत ईजी है। हो सकता है कि रॉन्ग भी ईजी हो, वो अभी तक हमें पता नहीं लगा, जैसे ही पता लगेगा वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। अब बात करते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन की। ओवरऑल अगर हम बात करें क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, थोड़ा बहुत कैलकुलेटिव था, लेकिन ऐसा नहीं था कि करने लायक नहीं था। हाँ, कैलकुलेशन जरूर थी, जिसकी कैलकुलेशन की स्पीड अच्छी थी वो जल्दी कर लेता है। देखो 5 क्वेश्चंस का सेट है, दो चीजें ध्यान रखना। पहला साइन टेबल, साइन टेबल के बेसिस पे अगर आप इन चीजों को समझ पाओगे तो आपके लिए काफी इजी हो जाता। जैसे सबसे पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन की ही बात करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में देखो सबसे पहले क्या दे रखा है, x की 9x² + 45x + 26 = 0। आपके माइंड में साइन देखे आपने, दोनों प्लस माइनस, यानी कि इस चीज को हम यहाँ पे नहीं कर पाएंगे कि साइन के बेसिस पे इसको नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले x के रूट निकालने पड़ेंगे। तो कितना दे रखा है, 9x² + 45x + 26 = 0। Clear है? तो अब यानी आपके माइंड में फैक्टर बनाने हैं आपको, यानी कि ऐसे फैक्टर बनाओ जिनके मल्टीप्लिकेशन 26 और 9 के इक्वल हो, एडिशन बीच वाली वैल्यू, यानी इसके फैक्टर कितने बनेंगे, 13 दूनी 26 कह सकते हो, और इसको 9 दूनी 18, 18 प्लस 13 कितना हो जाएगा, तो इस तरीके से तो नहीं बनेगा, तो इसको इस तरीके से कर सकते हैं, 13 3 3 9, ठीक है, 13 3 39, 3 दूनी 6, 39 और 6 45, यानी 39 और 6 बन जाएगा। और इसको फर्स्ट वाले डिजिट यानी 9 से इसको डिवाइड कर दो, 9 से डिवाइड करोगे 3 और यहाँ बन जाएगा 13 और यहाँ बन जाएगा 2 और यहाँ बन जाएगा 3, यानी x के रूट कितने आएंगे, 3 चौके 12, 1 यानी कि ये 0.33 और यानी यहाँ पे बन जाएगा 0.66। दोनों प्लस के रूट थे, दोनों साइन कितने होंगे, माइनस के होंगे, क्योंकि दोनों साइन के बेसिस पे आप देखोगे तो x के रूट कितने आए 4.33, 0.66 माइनस का। अब y के रूट निकाल लो, 7y² minus 59y minus 36 equal to 0। अब देखो आप किसके बेसिस पे इसको ब्रेक डाउन कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे अगर देखोगे तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो 9 4 कर लो या 18 2 कर लो, ठीक है। वहां तो 7 1 जा 7 होना ही है, क्लियर है। अब देखो कि किससे इजीली डिवाइड हो रहा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखो, क्योंकि हमें एडिशन या सब एडिशन है ना, दोनों नंबर्स का 59 के इक्वल आना है। तो आप क्या कर सकते हो कि 7 नीमा 63, 63 में से 4 घटाओगे तो 59 बढ़ते हैं, यानी 63 और 4 वो फैक्टर बन जाएंगे आपके। फर्स्ट वाले डिजिट यानी 7 से इसको डिवाइड कर दो, करोगे तो y की वैल्यू कितनी है 7 नीमा 63 और ये कितना आ रहा है, पॉइंट में निकालो तो 7 5 35 यानी 0.5, यानी 0.5 कर दो, क्योंकि आगे आपको कंपैरिजन करने में दिक्कत नहीं होगी। दोनों साइन प्लस के थे माइनस के थे, जब भी माइनस के हो तो बड़े वाला प्लस का छोटे वाला माइनस का होगा, तो ये आपके रूट बन गए। क्लियर है? अब कंपेयर कर लो। अगर यहाँ पे बात करो देखो +9 इन दोनों में बड़ा है, लेकिन पॉइंट माइनस का जो 0.5 है ये भी इन दोनों से क्या है, बड़ा है, क्योंकि माइनस में जितनी वैल्यू छोटी होगी एक्चुअली में उतनी ही बड़ी होगी। तो कह सकते हो कि x से लेस देन y आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है?
यहां तक आपको कोई दिक्कत? तो फर्स्ट का जो आंसर हो जाएगा x less than y, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। अब सेकंड क्वेश्चन में अगर मैं सीधी एक चीज बोलूं ना, तो यहाँ पे x greater than y होगा। अब पूछोगे कि आपने सोल्व नहीं किया, कैसे बताया? देखो यहाँ पे देखो x क्या है, पॉजिटिव का रूट, पॉजिटिव फैक्टर आएंगे और y आएगा आपका नेगेटिव। स्टेटमेंट क्वेश्चन को समझना, जब प्रैक्टिस करते हो ना ये चीज ऑब्जर्व करो कि यहाँ पे देखो साइन के बेसिस पे देख लो, थोड़ा सा आपको माइंड में एक चीजें समझ आ जाएंगी। और वैसे इस क्वेश्चन को आप सोल्व करो और आपको बताओ कि आपको क्या लगता है कि आपका आंसर क्या होगा। देखो यहाँ पे x के जो रूट बनेंगे पॉजिटिव बनेगा और y का नेगेटिव बनेगा, तो x greater than y बनेगा। क्लियर है? ये चीज आपको पता है, ये देखते ही पता लग रहा है। तो x greater than y 12th का आपका राइट आंसर होगा। अब आप पूरी क्वेश्चन को मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में क्या रहेगा आपका, ठीक है, ये आपके लिए है। आप कैसे इसको सोल्व करते हो और आपको कैसे पता लगा वो भी मुझे मेंशन जरूर करना नीचे। अब बात करते हैं 13 की। अब देखो ये चीज है ना, काफी बच्चों के माइंड में क्वेश्चंस क्रिएट करती है। X minus under root 2401। अब ये जो वैल्यू है ना, चलो अंडर रूट में जब भी वैल्यू होती है ना, हमेशा याद रखना एक ही पॉजिटिव फैक्टर बनता है, यानी सिर्फ एक ही रूट बनेगा पॉजिटिव। और आपको 2401 है। अब आप सोच रहे होगे कि कैसे पता लगे 2401, तो पहले तो उसकी बेसिक ट्रिक होती है स्क्वायर रूट सोल्व करने की, अगर वो नहीं पता है तो वो करो। जैसे कोई भी, जैसे 2401 है, जब स्क्वायर रूट सोल्व कर रहे हो दो नंबर उठाओ, यहाँ पे एक किस किस के लास्ट में आता है, या तो एक के लास्ट में आता है या 9 के, क्योंकि 9 का स्क्वायर 81 होता है उसकी यूनिट डिजिट 1 होती है, या फिर 1 का स्क्वायर 1 होता है उसकी यूनिट डिजिट 1 होती है। अब 24 किस किस के स्क्वायर के बीच में आ रहा है, 4 का स्क्वायर होता है 16, 5 का 25, यानी एक तो 41 होगा या फिर कितना होगा 49 होगा। अब 4 से 5 की मल्टीप्लाई कर दो, 4 5 कितना होता है 20, यानी ये जो नंबर आता है ना इससे नेक्स्ट टर्म की मल्टीप्लाई कर दो, 4 से आगे क्या आता है 5, मल्टीप्लाई किया था मैं 20 नंबर आया, जो किससे है 24 से छोटा है बड़ा है, क्या है छोटा है, तो यानी कि हम ये अगर यहाँ पे ये वैल्यू बड़ी है ना तो 49 हो जाएगा। अगर ऐसे भी आपको समझ नहीं आए कि भाई ये चीजें मुझे नहीं समझ आ रही, तो आप देखो 40 का स्क्वायर कितना होता है ये तो बता सकते हो 1600, 45 का कितना होता है क्योंकि यूनिट डिजिट के आप सोल्व कर सकते हो 25, और 4 का 4 5 20 यानी 20 25 होता है, 50 का आपको पता है 25 होता है। अब आपको पता है इन दोनों के बीच में है और आपका 49 आ रहा है, ठीक है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी x क्या है 49 आएगा और ये बनेगा प्लस का। जब भी अंडर रूट में वैल्यूज हो ना वो प्लस का फैक्टर बनती है सिर्फ, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। अब नेक्स्ट है y की वैल्यू क्या दे रखी है आपको, y square minus 2401। अब देखो, अब यहाँ पे थोड़ा सा ट्विस्ट है, ये माइनस का उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस का हो जाएगा, यानी y square is equal to 2401। जब भी स्क्वायर की कंडीशन हो, जैसे x square y square, या फिर जब भी आपको ये दिखे x की पावर 2 4 6 8, यानी यहाँ पे कभी भी आपको प्राइम यहाँ पे देखने को मिले इवन नंबर, तो हमेशा याद रखना कि प्लस और माइनस के दो रूट बनेंगे। अगर यहाँ पे 1 3 5 7 देखने को मिले इनकी पावर में, तो हमेशा सिर्फ पॉजिटिव का फैक्टर मिलेगा, ये ध्यान रखना। तो यानी स्क्वायर है तो यानी एक प्लस का 49 बनेगा, एक माइनस का 49 बनेगा y का। क्लियर है? अब आप कंपेयर कर लो, प्लस 49 दोनों इक्वल हो जाएंगे, अदरवाइज आपका x बड़ा होगा, यानी x greater than equal to y आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? यहां तक कोई दिक्कत आपको बताइए मुझे, कोई भी ऐसी चीज हो जो समझ नहीं आ रही हो, बहुत इजी चीजें थी ये तो, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 14। अब यहाँ पे देखो दोनों रूट, दोनों साइन क्या है प्लस के हैं, तो साइन के बेसिस पे तो हम यहाँ पे चीजें नहीं कर पाएंगे, तो हम इक्वेशन को क्या करेंगे पूरा सोल्व करेंगे।
सबसे पहले x को करते हैं, 2x² plus 13x plus 21 is equal to 0। तो 21 दूनी 42 और 7 6 है 42 और 7 6 13। तो फर्स्ट वाला डिजिट है 2 से डिवाइड कर दो, तो x का रूट कितना बनेगा, 2 3 6 यानी 3.5 और 3 बन जाएगा। क्लियर है, दोनों प्लस है तो दोनों रूट आपके माइनस के बन जाएंगे। सेम अब y के साथ करते हैं, y solve कीजिए, 3y² plus 34y plus 63 equal to 0। अब देखो आपको पता है 63 3 को आपको मल्टीप्लाई करने में दिक्कत हो रही है तो इसको ब्रेक डाउन कर लो। 7 3 में 63, तो 7 3 21, 21 9 नहीं हो सकता, 9 3 27, 27 प्लस 7 34 होता है, यानी 27 और 7 आपके रूट बन जाएंगे। फर्स्ट वाले डिजिट यानी 3 से इसको डिवाइड कर, तो 3 से इसको डिवाइड करोगे तो y के रूट क्या बनेंगे, 3 में 27 और 3 दूनी 6 और 1 7 यानी कि 0.33। दोनों प्लस है, दोनों रूट आप माइनस के। कंपेयर करो, माइनस का 9 है, इन दोनों से छोटा रहेगा, माइनस का 3.5 सही से, बट ये वाला क्या है, इससे बड़ा हो जाएगा, तो यानी नो रिलेशन इसके बीच में बनेगा, यानी ऑप्शन नंबर ई आपका राइट आंसर होगा। क्लियर है ये चीज? तो यहाँ पे नो रिलेशन बनेगा, आपको देखने की जरूरत ही नहीं है। नेक्स्ट की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की। फर्स्ट, सबसे पहले फर्स्ट x को सोल्व करो, 12x² plus 22x plus 8 equal to 0। अब देखो इसको आप ब्रेक डाउन भी कर सकते हो, जैसे 2 से काट दो, 2 6 12, यहाँ पे 11, यहाँ पे 4। अब देखो ऐसे नंबर ढूंढो जिनकी मल्टीप्लीकेशन क्या हो, 6 चौके 24 हो, एडिशन सब्सट्रैक्शन 11 हो, तो 8 3 24 होते हैं, 8 प्लस 3 11 होता है। फर्स्ट वाला डिजिट यानी 6 से इसको डिवाइड कर दो, 6 से इसको डिवाइड करोगे यानी 1/2 और ये कितना हो जाएगा 4/3, 4/3 यानी 1.33 होगा और ये 0.15 हो जाएगा, ठीक है, सॉरी 0.50 हो जाएगा। दोनों प्लस के रूट है, दोनों माइनस के, तो एक्स के रूट आपके बन गए। अब वाई के सोल्व करते हैं, वाई में क्या दे रखा है, 4y² minus y minus 3 equal to 0। तो ऐसे नंबर ढूंढो जिनकी मल्टीप्लिकेशन 12 हो, एडिशन सब्सट्रैक्शन बीच वाली वैल्यू यानी 1 की इक्वल हो, तो वो नंबर 4 3 ही हो जाएंगे, क्योंकि 4 में से 3 का 1, 4 3 12। फर्स्ट वाला डिजिट यानी 4 से इसको डिवाइड कर दो, यानी ये बन जाएगा 1 और ये हो जाएगा 0.75। दोनों माइनस के हैं, बड़े वाला प्लस का, छोटे वाला माइनस का। अब +1 इन दोनों से बड़ा रहेगा, लेकिन माइनस का जो 7.5 है ना वो इससे क्या रहेगा, छोटा रहेगा, तो यानी इसके बीच भी नो रिलेशन बनेगा। ऑप्शन नंबर ई आपका राइट आंसर होगा। अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन की बात करें तो हाँ थोड़ी सी कैलकुलेटिव जरूर थी बट डुएबल थी, ऐसा नहीं है कि आप कर नहीं सकते। अब डिपेंड करता था कि आपकी कैलकुलेशन की स्पीड कितनी ज्यादा है, क्योंकि ये इसमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं था, कोई ज्यादा चीजें नहीं थी। आपकी कैलकुलेशन स्पीड पे डिपेंड करता है कि आपको टेबल्स कितनी आती हैं, स्क्वायर आप कितना जल्दी सोल्व कर लेते हो। जैसे इसमें 13th का क्वेश्चन था, वो स्क्वायर या स्क्वायर रूट पे डिपेंड करता है। अगर आपको 50 तक याद थे तो आप ओरली इस क्वेश्चन को कर सकते थे। 15 क्वेश्चन में ज्यादा कुछ नहीं था, थोड़ी सी बहुत कैलकुलेशन थी। हाँ 11th question में थोड़ा सा था और 12th में तो आप डायरेक्टली बता सकते थे कि पॉजिटिव और नेगेटिव के बेसिस पे। अगर मैं इस पूरी 5 क्वेश्चन के सेट को बात करूं तो मैक्स टू मैक्स 2 मिनट में आप कर सकते थे। 2 मिनट मैंने सबसे ज्यादा टाइम आपको दिया इसको करने के लिए, यानी इन एन एवरेज एक क्वेश्चन को करने के लिए 20 से ज्यादा सेकंड्स आपके पास थी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अब कुछ क्वेश्चन हमारे पास अर्थमेटिक का है। सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर 16 से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब 10 क्वेश्चन अर्थमेटिक के आपके लिए रहेंगे।
अब क्वेश्चन को समझते हैं। सबसे पहले A can do a piece of work in 24 days, B can do the same work in 16 days, C can do the same work in 5/4 time required by both A and B together. A and B work for the 6 days and C complete the remaining work. How many days did C work? यानी C कितने दिन काम करेगा। देखो इस क्वेश्चन को डायरेक्ट नहीं पूछा एग्जामिनर, क्वेश्चन इजी है, बस इसने थोड़ा सा आपको कैलकुलेशन बढ़ा दी। कह रहा है कि A अकेला इस काम को कितने दिन में कर रहा है, 24 दिन में कर रहा है, ठीक है। B है इस काम को अकेला 16 दिन में कर रहा है। अब C काम करेगा कितने, किस स्पीड से, जो A और B मिलके करते हैं उसके 5/4 टाइम में करेगा। तो यानी पहले A और B का निकालना पड़ेगा। तो इन 24 और 16 का एलसीएम निकाल लो, 48 आ जाएगा। तो 24 दूनी 48, 16 3 48, यानी A और B मिलके अगर इस काम को करेंगे तो एक दिन में 5 यूनिट करेंगे। तो A plus B मिलके इस काम को कितने दिन में करेंगे, टोटल वर्क है 48 और एक दिन में कितना कर रहे हैं, 5 यूनिट कर रहे हैं, इतने टाइम में कर देंगे। और C क्या कह रहा है, C can do the same work in 5/4 time, जो A और B मिलके करते हैं इसका 5/4 टाइम में, तो 5/4 इसका निकाल लो, इस इतने टाइम में करें तो 5/4, 5 से 5 कैंसिल आउट करा, यानी कि C इसको कितने दिन में करेगा, 12 दिन में कर देगा। क्लियर है? ये कौन करेगा, C। अगर C इस काम को 12 दिन में करेगा, टोटल वर्क है 48, तो इसकी एफिशिएंसी कितनी आएगी, 12 चौके 48, यानी 4 यूनिट एक दिन में करेगा ये काम। क्लियर है? इतना समझ आया। अब कह रहा है कि इसी काम को स्टार्ट करते हैं, ए और बी 6 दिन तक काम करते हैं। तो ए और बी का हमें पता है कि एक दिन में 5 यूनिट करते हैं, तो 6 दिन में कितना कर देंगे, 5 6 का 30 यूनिट। टोटल काम कितना 48 है, 30 इन लोगों ने ए और बी ने मिलकर कर दी, तो पीछे कितनी बची 18, जो सी अकेला करता है। सी की एक दिन की एफिशिएंसी 4 है, तो 2 और 9, यानी 9/2 डेज में इस काम को, बचे हुए काम को सी कर देगा। क्लियर है, समझ आया? मैक्स टू मैक्स इस क्वेश्चन में 20 से 25 सेकंड मैक्स टू मैक्स इस क्वेश्चन में आपको लगते, क्योंकि ये जो चीज है ना ये लिखनी नहीं है, ये अगर मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं ना ये लिखनी नहीं है। 24 और 16 का ओरली एलसीएम लो, तब जाके क्वेश्चन आप अच्छे अटेम्प्ट कर पाओगे। अगर आप सोच रहे हो कि ए और बी को लिखूंगा, उसका एलसीएम लूंगा और फिर उसको एफिशिएंसी निकालेंगे, वो चीजें गलत हो जाएंगी, फिर वो चीजें समझ से बाहर है। आप ओरली बता सकते थे कि 48 एलसीएम आएगा और 2 और इसकी 3 एफिशिएंसी, ठीक है, तो उस बेसिस पे 48/5, 5 को 5/4 करके आप ये चीज, ये वाला स्टेप लिख सकते थे कि 48/5 मल्टीप्लाई बाय 5/4। क्लियर है? नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की। The distance between two station A and B is 900 kilometer. A train starts from A and moves towards B at an average speed of 30 km per hour. Another train starts from B 20 minutes earlier than the train A and moves towards the A at an average speed of 40 km per hour. How far from A will two train meet? यानी दोनों ट्रेन कब मिलेंगे? देखो इसको थोड़ा डायग्राम के थ्रू आप समझना। यहाँ पे क्या दे रखा है, ये मान लो आपका स्टेशन A है, ठीक है ना, और ये एक स्टेशन B है। यहाँ पे से ट्रेन A जो आपकी A है, ठीक है ना, दोनों स्टेशन के बीच की आपको डिस्टेंस दे रखी है 900 किलोमीटर है।
अब पहली जो फर्स्ट ट्रेन है वो यहां से चलती है और जो सेकंड ट्रेन है वो यहां से चलती है। फर्स्ट वाली की जो स्पीड दे दी वो दे दी आपको 30 किलोमीटर पर आवर, क्लियर है, और सेकंड की दे दी 40 किलोमीटर पर आवर। अब इसमें थोड़ा सा ट्विस्ट क्या है कि जो ट्रेन ए से बी है ना 20 मिनट पहले चलेगी, यानी कि इसने 20 मिनट पहले चली, यानी कि कुछ डिस्टेंस कवर कर ली। तो कितनी की, यानी जब तक ट्रेन ए चलती है तो बी ने कितने की, बी एक घंटे में 40 किलोमीटर करती है, क्लियर है। तो इसका 1/3 क्यों, सॉरी 1/3 क्यों किया मैंने, अब मैं आपको डायरेक्ट बताता हूं। अगर मैं इसको 1/3 ना करके 20/60 कर देता तो भी मुझे ये पता लग जाता, क्योंकि देखो 40 किलोमीटर पर आवर इसकी स्पीड है, तो मुझे पता करना है कि 20 मिनट में इसने कितना किया, एक घंटे में 60 मिनट होती तो 1/3, तो यानी 40/3 किलोमीटर इसने ऑलरेडी कवर कर लिया था, ठीक है, जब तक ट्रेन ए चली। तो टोटल डिस्टेंस कितनी है, 900 है, तो 900 में से 40/3 आप माइनस कर दो, एलसीएम आ जाएगा 3 इसका, ठीक है। तो 900 3 कितना होगा 2700, 2700 में से क्या है आपको 40 माइनस करना है, तो यानी 2660 हो जाएगा। तो 2660 किलोमीटर अभी और बचा हुआ है जब तक ट्रेन ए चलती है, तो यानी अब ये दोनों एक साथ चलेंगे। अब क्या करना है, टोटल डिस्टेंस को हमें डिवाइड कर देना है इनकी स्पीड से। तो इन दोनों की स्पीड कितनी है, 30 और 40 यानी 70, तो 2660 है डिवाइडेड बाई 70, 3 नीचे ही रहेगा, 70 से डिवाइड कर दो, काट दो इसको। अभी कितने से कटेगा यहाँ पे, अगर 3 से कैंसिल आउट हो सकता है क्या, 3 से काटोगे 3 8 24, 2 26, यानी 3 से तो नहीं डिवाइड हो रहा है, 7 से कटेगा, 7 से कट रहा है, 7 3 21 और 5 26, 7 8 56, ठीक है, 38/3, जस्ट ए सेकेंड, वे डिवाइड भी नहीं हो रहा क्या, 7 3 21, 5 7 8 56, ये 38/3 से हो गया, ठीक है। जस्ट ए सेकेंड में एक बार देख लाऊं, कहीं कोई कैलकुलेशन तो मिस्टेक नहीं की ना। 20/60, 1/3, 40/3 हो गया यहाँ पे, 900 आपकी टोटल डिस्टेंस दे रखी है यहाँ पे, कैलकुलेशन में तो कोई मिस्टेक नहीं है, ठीक है, कोई बात नहीं, हो सकता है कि अभी फ्रैक्शंस में टाइम आ रहा हो, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। अभी ये हमारा क्या आ गया कि 38/3 ये टाइम आ गया, इस टाइम के बाद क्या है, ये एक दूसरे से मिलेंगी। अब हमें ए से पॉइंट से बताना है ना, ए पॉइंट से, तो ए की स्पीड क्या थी फर्स्ट ट्रेन की, 30 किलोमीटर पर आवर, यानी कि जितना टाइम है, टाइम इंटू स्पीड क्या होता है, वो डिस्टेंस पता लग जाती है 30, तो 3 धावा 30 यानी कि 380 किलोमीटर, तो यानी ए पॉइंट से 380 किलोमीटर पे एक दूसरे से मिलेंगी। अब देखो थोड़ा ध्यान से समझना, रिपीट कर रहा हूं एक बार फिर से। हमें सबसे पहले क्या किया कि ट्रेन बी है, जब तक ए चलती है तब तक उसने टोटल डिस्टेंस कितनी कवर कर ली 20 मिनट में, 40/3 किलोमीटर। तो हमने टोटल 900 थी, 900 में से 40/3 माइनस किया तो 2660/3 आया। तो यानी ये डिस्टेंस अभी रहती थी जो दोनों को कवर करनी थी। अब देखो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में आ रहे हैं, जब अपोजिट डायरेक्शन में मूव करें तो स्पीड का एडिशन होता है दोनों ट्रेन का, बेसिक चीजें हैं, ठीक है। तो हमने दोनों का ऐड कर दिया, तो जो भी टोटल डिस्टेंस थी वो उसको हमने स्पीड से डिवाइड कर दिया, तो हमें क्या पता लगा टाइम, यानी एक दूसरे से इतने टाइम के बाद ये मिलेंगी, यानी ट्रेन ए है चलने के इतने टाइम बाद मिलेगी। तो हमारा टाइम कितना है 38/3, उसको हमने स्पीड से मल्टीप्लाई किया, क्योंकि टाइम को अगर आप स्पीड से मल्टीप्लाई करते हो तो डिस्टेंस आ जाती है। तो हमें पता लगा ए पॉइंट से इतनी डिस्टेंस पे मिले थे, तो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा। क्लियर है, कोई दिक्कत यहाँ तक?
अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 क्या कह रहा है, garment company declare 70% discount for the wholesale buyers. Mister Diksha, a wholesaler, bought garment from the company for rupees 1660 after getting a discount. He fixed up the selling price of the garment in a such way that he earned a profit of 7% on the original company price. What is the selling price? तो selling price आपको बताना है, इसका क्या रहेगा। देखो बहुत इजी क्वेश्चन है, इसको वन लाइन में करके देखते हैं। क्लियर है? तो आपको सबसे पहले क्या किया कि गारमेंट कंपनी है, उसने कहा कि जो भी होलसेल बायर होंगे उसको हम 17% डिस्काउंट देंगे। तो मिस दीक्षा है, उन्होंने होलसेलर है वो एक, ठीक है, उन्होंने गारमेंट खरीदी 1660 रुपए के, लेकिन वो डिस्काउंट के बाद, यानी 17% के डिस्काउंट के बाद, और उसने जो सेलिंग प्राइस है वो फिक्स्ड अप कर दिया गया क्या है गारमेंट का इस वे में कि उसको 7% प्रॉफिट होता है कंपनी के ओरिजिनल प्राइस पे। ये स्टेटमेंट को समझना। अब इस पॉइंट को समझना, देखो उसने कितने रुपए में खरीदा, 1660 रुपए में खरीदा, लेकिन उसको कितना परसेंट डिस्काउंट मिला आफ्टर गेटिंग डिस्काउंट, यानी 17% का, यानी ये वैल्यू कितने की, 83% की। यानी अगर कंपनी का ओरिजिनल प्राइस पता करना हमें तो 100 से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि ये जो वैल्यू है जिसपे कंपनी का सेलिंग प्राइस है, ठीक है। अब इसने बोला था कि इसके ऊपर ये 7% का प्रॉफिट अर्न करती है, तो इसके ऊपर 7% का प्रॉफिट करती है, यानी ये जो वैल्यू है इसका 107% निकाल दो, 107/100, ठीक है, तो ये सेलिंग प्राइस आ जाएगा। तो 100 से 100 काट दो और कटेगा क्या, 3 दूनी 6, 8 दूनी 16, ये 2 टाइम्स इससे कैंसिल आउट हो रहा है, मल्टीप्लाई कर दो, 1 0 एज it is, 7 दूनी 14, 1 आ जाएगा और 2, यानी 2140 रुपए क्या उसका सेलिंग प्राइस आ गया। 2140 ऑप्शंस में है, बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। बताइए कोई दिक्कत यहाँ तक आपको, कोई भी ऐसी चीज हो जो आपको समझ नहीं आई हो? वन लाइन क्वेश्चन था कि नहीं था, डायरेक्ट कर सकते थे ना आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, यहाँ पे क्या कह रहा है, students get an aggregate of 60% marks in the 5 subject in the ratio 10:9:8:7:6. If the passing marks are 45% of the maximum marks and each subject has the same maximum marks in the how many subjects did he pass the examination? तो यानी कितने सब्जेक्ट्स में एग्जाम में पास हुआ। देखो इसने क्या कहा, जो पासिंग मार्क है वो 45% है मैक्सिमम मार्क्स का, यानी कि कह सकते हो कि जो टोटल जितने मार्क्स का पेपर है उसका 45% अगर ले आते हो तो आप पास हो जाते हो, और हर एक के सेम, हर सब्जेक्ट के सेम मैक्सिमम मार्क्स हैं और एग्रीगेट उसको 60% मिले पांचों सब्जेक्ट्स में मिला के। अब इसको देखो सिंपल कॉन्सेप्ट में कैसे समझेंगे। अब इस चीज को ध्यान रखना कि उसको 60% मार्क्स मिलते हैं सभी में मिला के। मैं मान लेता हूं कि एक पेपर का मैक्सिमम मार्क्स है उसके 100 है, ठीक है, 100 मार्क्स का एक पेपर है, ठीक है, तो पासिंग मार्क्स कितने हो गए उस पेपर के, किसी भी के 45% मार्क्स के, ठीक है, 45 मैक्सिमम का, यानी अगर 100 नंबर का पेपर है तो उसमें से आपको 45 मार्क्स चाहिए तब उसमें आप पास हो पाओगे। क्लियर है। अब इसको ओवरऑल अगर मैं बात करूं, मेरे पास कितने सब्जेक्ट है, 5। अगर एक सब्जेक्ट में 100 मार्क्स का पेपर है तो 5 सब्जेक्ट में टोटल मार्क्स कितने हो गए, 500। यानी अगर टोटल पूरा अगर बात करें पांचों पेपर 500 नंबर के हैं, बट इसको ओवरऑल कितने परसेंट मिलते हैं, 60%, यानी इसको ओवरऑल कितने नंबर मिले, इसका 60%, 60% यानी कि इसको 300 मार्क्स मिले, ठीक है। यानी कि अगर 500 नंबर का पेपर होते हैं सारे पांचों के पांचों मिला के तो इसको 300 नंबर मिलेंगे। क्लियर है। अब हमें यह बताना था कि कितने सब्जेक्ट में पास हुआ है। अब एक चीज देखो, यानी कि हमें पता करना है कि 45 नंबर इसको किस किस पेपर में मिले हैं, यानी कितने पेपर्स में मिले हैं। तो एक चीज ध्यान रखना है यहाँ पे कि आपको 300 मार्क्स पता लग गए, पांचों सब्जेक्ट के आपको मिलते हैं। तो अगर इन पांचों के अगर मैं रेशियो में डिवाइड करना चाहूं आपको, तो मैं बता सकता हूं कि एक रेशियो की कितनी वैल्यू आएगी। देखो 7 6 13, 8 21, 9 30 10 40, यानी 300 मार्क्स मुझे 40 में डिवाइड करना है, तो एक पॉइंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ पे 30/4 आ जाएगी। अब मैं देखूंगा कि एक रेशियो की वैल्यू 30/4 है, तो मैं सबसे छोटा उठाऊंगा क्योंकि सबसे कम मार्क्स तो इसी सब्जेक्ट में आए ना, 6 वाले में। अगर इसमें पास हो गया तो सब में पास है, अगर इसमें फेल हुआ तो अगला चेक करेंगे। तो 30/4 क्या है कि इसको एक रेशियो की वैल्यू तो 6 की निकालो, 6 3 18 यानी 180/4, 180/4 को डिवाइड करो, कितने मार्क्स आए इसके, 4 चौके 16, 2 18, 4 5 20, यानी इसको 45 मार्क्स मिले। यानी इस सब्जेक्ट में इसको कितने मार्क्स मिले, 45 मार्क्स। अगर इसमें इसको 45 मिले हैं तो यानी सभी में पास है, क्योंकि सबसे कम रेशियो कितना है, 6 है। अगर उसमें ही 45 नंबर आए हैं और हमें 45 ही चाहिए पासिंग के लिए, तो यानी पांचों के पांचों सब्जेक्ट में ये पास है। क्लियर है? सिंपल अपना कॉन्सेप्ट लगाओ, ज्यादा सोचना ही नहीं है। कोई भी वैल्यू मानो कि 100 मार्क्स का पेपर था, 45 चाहिए, अब टोटल 500 है, 5 पेपर थे, 500 हो गए टोटल, उसका 60% यानी कि 300 नंबर चाहिए, 300 को इस रेशियो में डिवाइड कर दो और सबसे जो कम रेशियो है उसको कैलकुलेट करो, क्योंकि इससे क्या होगा कि आपको ये पता लग जाएगा कि अगर सबसे कम ही पास हो रहा है, यानी सबसे कम रेशियो वाला ही पास हो रहा है, तो बाकी तो इससे ज्यादा है तो वो तो डेफिनेटली पास होंगे ना। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, ये आपका पार्टनरशिप बेस्ड क्वेश्चन था। देखते हैं क्या क्वेश्चन है। XYZ entered into a partnership with the capital contribution of rupees 50,000, 20,000 and 30,000 respectively. X is a working partner of getting 20% of profit for managing the business. The remaining profit is distributed in the respect of their capital. If at the end of year X get rupees 300 more than Y and Z, then find a total profit is. तो total profit बताना आपको क्या होगा। देखो एक चीज ध्यान रखना, सबसे पहले इनके प्रॉफिट का रेशियो निकालो। देखो टाइम इनका सबका सेम है, तो X करता है 50,000 रुपए, तो मैं सीधा ही यहाँ पे कर देता हूँ। देखो ज्यादा वो करेंगे नहीं, ठीक है ना, ज्यादा लिखना ही नहीं हमें। तो हमें पता है जीरो एक दूसरे से कैंसिल आउट होंगे, 4 4 तो हम लिखेंगे नहीं। तो X, Y और Z इन तीनों का प्रॉफिट का जो इनके कैपिटल का रेशियो वो कितना है, 5:2:3। अब इसमें एक स्टेटमेंट में थोड़ा सा चेंज क्या बोला है कि जो X एक वर्किंग पार्टनर है, यानी ये बिजनेस को संभालता है, इसीलिए जो भी टोटल प्रॉफिट होगा पहले 20% इसको मिलेगा, बाकी इनके कैपिटल के बेसिस पे डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। अब कह रहा है कि X को है 300 रुपए ज्यादा मिलते हैं Y और Z से, तो थोड़ा सा यहाँ पे दिमाग लगाओ कि कैसे इसको अब करोगे। इसको सिंपल पॉइंट से मैं समझो, मान लो मैं मान लेता हूं कि उस बिजनेस में 100 रुपए का प्रॉफिट हुआ, मैं सिंपल तरीके से आपको समझाता हूँ। 100 रुपए उसमें प्रॉफिट हुआ, ठीक है, 100 रुपए उसको टोटल प्रॉफिट मिला है। अब इसमें मुझे पता है इसका 20% पहले निकाल दो, यानी 20 रुपए तो मैं पहले ही निकाल दूंगा, ये तो एक्स को मिलने ही मिलने, उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अब बचे हुए 80% यानी 80 रुपए, ये तीनों में डिवाइड हो गए एक्स वाई जेड में इनके कैपिटल के अकॉर्डिंग। इनकी कैपिटल कितनी है, 5 2 7 3 10, यानी 80 है, 10 10 रेशियो में डिवाइड कर दो तो एक रेशियो की कितनी वैल्यू 8, यानी एक्स को मिलेंगे 8 5 40, 8 दूनी 16 और 8 3 24। तो ये तो मिले इनकी कैपिटल के बेसिस पे, और एक्स को ऑलरेडी 20 रुपीज वर्किंग पार्टनर के तौर पे मिलेंगे, यानी 60 रुपए इसको मिले। इन दोनों को मिला के कितने मिले, दोनों को मिला के 40 रुपए मिले। हमें यही चीज समझनी है कि एक्स को at the end of the year 300 रुपए ज्यादा मिलते हैं वाई और जेड से, यानी इन एक्स को यहाँ पे कितने रुपए ज्यादा मिले, 20 रुपए, यानी इस 20 के यूनिट की वैल्यू 300 के इक्वल दे रखी है। और हमें क्या बोला है, टोटल प्रॉफिट, टोटल कितना माना था हमने, 100 माना था, तो 100 से मल्टीप्लाई कर दो, 20 5 100, 30 5 300 5 1500, यानी 1500 रुपए का टोटल प्रॉफिट हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? कोई दिक्कत आपको, कोई भी ऐसी चीज हो जो आपको समझ नहीं आई हो? तो यहाँ पे एक चीज ध्यान रखना, रेशियो आपका आ गया था, आपको ज्यादा कुछ सोचना नहीं था, ओरली देख सकते थे 5 2 3 रेशियो आएगा। आपको सिर्फ ये 100 रुपीज मान के आपके माइंड में ही ये चीजें समझनी थी कि 20 गया, 80 को आपको डिवाइड करना था, बस ये 80 वाला स्टेप है, आप पेन पेपर पे लिख सकते थे, अदरवाइज इसमें कुछ ज्यादा लिखने वाला था नहीं। अरिथमेटिक की बात करो, अभी तक ओवरऑल अरिथमेटिक देखें तो ज्यादा कैलकुलेटिव नहीं था। हाँ, अप्रोच मैटर करती है कि आप प्रैक्टिस किस तरीके से कर रहे थे। अगर आपने मॉक में अच्छे से प्रैक्टिस की है कि चीजों को जितना शॉर्ट तरीके से लिख सकते थे या फिर माइंड कैलकुलेशन कर सकते थे, तो वो उतना ही ज्यादा आपके लिए फायदा रहेगा। जरूरी नहीं कि हर एक शिफ्ट में आप डीआई हो या फिर अदर जो टॉपिक्स होते हैं वो करने लायक हो। कभी कभी क्या होता है कि डीआई बहुत ज्यादा कैलकुलेटिव होते हैं, जैसे I think कोई शिफ्ट थी जिसमें रेडार ग्राफ भी थी, कैसलेट भी थी, तो हो सकता है वो कैलकुलेटिव रही हो, तो अरिथमेटिक उस टाइम में आपकी हेल्प कर सकता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, क्या कह रहा है कि acid and water are mixed in the ratio in a vessel A in the ratio 5:2 and in vessel B in the ratio 8:5. In what proportion should quantities be taken out from the two vessels so as to form a mixture in which acid and water are will be in the ratio of 9:4? तो देखो वेसल ए है, उसमें एसिड वाटर का रेशियो दे दिया 5:2, बी में 8:5 दे दिया कि किस प्रोपोर्शन में है क्वांटिटीज को निकाला जाए दोनों वेसल से कि जो मिक्सचर बने एसिड और वाटर का उसका रेशियो 9:4 हो। तो ये इस तरीके से आपको दे रखा है। अगर आपको थोड़ा बहुत बैकग्राउंड नॉइस आए तो प्लीज उसको थोड़ा सा इग्नोर करना, क्योंकि अभी आपको पता है शादी का सीजन है, तो इस वजह से थोड़ा सा बैकग्राउंड में म्यूजिक वगैरह चलता रहता है। तो अब देखो इस क्वेश्चन को करने का क्या मेथड है, एलिगेशन बेस्ट रहेगा, या तो आप एसिड का निकालो या फिर आप वाटर से निकालो, कोई भी एक आप उठा सकते हो। चलो एसिड उठा लेते हैं। तो देखो सबसे पहले ए वेसल की बात करते हैं, ठीक है ना। एलिगेशन मेथड आप सबने पढ़ा होगा मिक्सचर एंड एलिगेशन टॉपिक में। वेसल ए की बात करते हो, एसिड की क्वांटिटी कितनी है, टोटल 7 है, तो उसमें से 5 एसिड है, यानी 5/7। अगर वेसल बी की बात करते हैं तो वेसल बी में कितना टोटल 13 8 5 में, तो 8/13 हो जाएगा। और अगर हम बात करें कि फाइनल मिक्सचर में हमें किस रेशियो में चाहिए, 9:4 में, यानी 9 + 4 13, यानी 9/13 हो जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, आप सभी को पता है डियरर चीपर वैल्यूज को कैसे निकालते हो। 9/30 में से 8/13 माइनस कर दो पहले, ओरली आपको दिख रहा है 1/13 आएगा, कुछ ज्यादा सोचने वाली बात ही नहीं है। तो 1/13, क्योंकि एलसीएम लेने की जरूरत ही नहीं है। अब यहाँ पे क्या है, 5/7 में से 9/13 माइनस करना है, ठीक है। तो माइनस करो, माइनस करो जल्दी से, मुझे बताओ क्या रहेगा। 13 यहाँ पे एलसीएम कितना आएगा, 91 आ जाएगा ना, 13 7 91, ठीक है। तो 13 5 65, 13 7 91 ने 7 नहीं 63, 2/91, 2/91। तो यहाँ पे रेशियो का निकाल दो 2/91। अब देखो 91 यहाँ से कैंसिल आउट कर सकते हैं, 9 7 91, 13 सॉरी 13 7 91, ठीक है ना। ऐसे 7 से कैंसिल आउट हो गया, 7 जो डिवाइड में उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई में 7:2 में इसको आपको क्वांटिटी को निकालना पड़ेगा। क्लियर है? तो ऑप्शन नंबर बी आप सॉरी ए आपका राइट आंसर रहेगा। बताइए, इस तरीके से आप वाटर का भी निकाल सकते थे, वाटर के बेसिस पे भी आप इसको सोल्व कर सकते थे, ज्यादा कोई दिक्कत की बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 22। अब देखो, मैंने जब आपको याद होगा ऐप में हमारा जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का सेशन चल रहा था, तो मैंने एक चीज बोला था कि मेंसुरेशन जो टॉपिक है ना, हर एक शिफ्ट में एक क्वेश्चन तो जरूर मिलेगा देखने को, और कहीं ना कहीं ये चीज है रियलिटी कि एक क्वेश्चन तो आपका इस टॉपिक से आता है, और बस आपको क्या करना है कि फॉर्मूलाज याद करने हैं। फॉर्मूला अगर आपने याद कर लिया तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे क्या करना आपको, area of semi circle circum circle का दे रखा है, इक्विलेटरल ट्रायंगल का, वो 3 पाई है, और पैरामीटर आपसे पूछा, यानी कि आपको सबसे पहले साइड निकालनी पड़ेगी। साइड के बिना आपका क्वेश्चन सोल्व नहीं होगा, क्योंकि साइड को जो यहाँ पे अगर आप निकालोगे तो ट्रायंगल का पैरामीटर निकाल पाओगे 3 इंटू साइड, ठीक है। तो सेमी जो एरिया है सरकम सर्कल का वो दे रखा 3 पाई के इक्वल। तो देखो सबसे पहले रेडियस बताओ कितनी होगी मुझे। रेडियस अगर आपने एक बार निकाल दी तो फिर आपको दिक्कत नहीं है। रेडियस आ जाएगी साइड बाय 3, तो साइड कुछ मान लो एक्स मान ले, साइड आप एक्स मान लो, ठीक है। साइड अगर आ गई तो रेडियस क्या हो जाएगा बताइए मुझे जल्दी, x under root 3। Clear है? यहां तक आपको कोई दिक्कत है मुझे बता दीजिए। x by under root 3 हो जाएगा। जस्ट सेकंड, बैकग्राउंड आवाज कुछ। तो यहाँ पे इसका सेमी जो एरिया आएगा वो क्या आ जाएगा, देखो आपकी पाई है और रेडियस का स्क्वायर, यानी कि x divided by under root 3 इसका स्क्वायर, और ये किसके इक्वल दे रखा है, 3 पाई के इक्वल दे रखा है। देखो इसको स्क्वायर को सोल्व कर लो पहले, पाई, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा x square divided by 3 रहेगा, ठीक है, क्योंकि अंडर रूट कैंसिल आउट हो जाएगा, इक्वल टू 3 पाई। तो देखो पाई से पाई कैंसिल आउट कर दो, तो 3 उधर से जाएगा मल्टीप्लाई में, x square equal to 9, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी 3। यानी साइड आपको पता लगी 3 सेंटीमीटर होगी। पैरामीटर ऑफ ट्रायंगल कितना होता है मुझे बताओ, पैरामीटर ऑफ ट्रायंगल क्या होता है? पैरामीटर ऑफ ट्रायंगल होता है 3 इंटू साइड, जो भी आपकी साइड होगी, ठीक है ना, इस तरीके से तो होता ही है, जो भी साइड है तीनों की मल्टीप्लाई कर दो। साइड हम भैया भी हमने निकाली 3 आई, तो 3 3 4 9, 9 सेंटीमीटर क्या हो जाएगा आपका पैरामीटर हो जाएगा इस ट्रायंगल का। क्लियर है, कोई दिक्कत यहां तक आपको? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23 में क्या कह रहा है, a boat takes half time in moving in a certain distance downstream then upstream, then the ratio of the speed of a boat in still water and that of the current is, आपको बताना है। देखो बोट की जो स्पीड है स्टिल वाटर में क्या है और करंट की, क्या कह रहा है कि जो बोट है हाफ टाइम लगाती है डाउनस्ट्रीम डिस्टेंस करने में as compare to the upstream. यानी अपस्ट्रीम में मान लो अगर 2 लगा रही है तो डाउनस्ट्रीम में 1 लगाएगी, ये क्या है इनका टाइम का रेशियो है। तो स्पीड क्या हो जाएगी, इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगी।
क्लियर है? यानी 2:1। अगर 2:1 डाउनस्ट्रीम और अपस्ट्रीम है तो बोट की स्पीड कितनी आएगी, इन दोनों का एडिशन करके 2 से डिवाइड करो यानी 3/2, ठीक है। और करंट की स्पीड कितनी आ जाएगी, इन दोनों का डिफरेंस यानी 1/2। और हमें बोट और इसका डिफरेंस बताना था कि बोट और करंट का रेशियो बता दो। बोट कितना है 3/2, करंट कितना है 1/2, 2 से 2 कैंसिल आउट हो गया यानी 3:1, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। बता दीजिए यहाँ तक कोई दिक्कत है आपको, कोई भी ऐसी चीज है जो आपको समझ नहीं आई हो? डायरेक्ट मैंने बताया आपको, इसमें कुछ भी ज्यादा कॉन्सेप्ट की जरूरत नहीं थी। एक चीज आपको पता होनी चाहिए कि टाइम जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है स्पीड का। बस ये चीज अगर आपको क्लियर थी तो फिर तो इसके अंदर कुछ था ही नहीं क्वेश्चन के अंदर, समझे? टाइम अगर आपको टाइम बोला है कि भाई जो डाउनस्ट्रीम में हाफ टाइम लगता है एज कंपेयर टू अपस्ट्रीम, तो आप या 2 मानो 4 मानो कोई मैटर नहीं करता, एट the end ratio वही आएगा, वैल्यू कैलकुलेट हो जाएंगी। तो इसलिए मैंने अपस्ट्रीम 2 माना तो डाउनस्ट्रीम इसका हाफ यानी 1 हो जाएगा। स्पीड क्या है, टाइम का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल कर दिया, यानी अगर टाइम वहां पे जो स्पीड टाइम का रेशियो था उसको उल्टा कर दो, स्पीड आ गई। और आपको पता है कि जब भी कोई भी बोट की स्पीड निकालते हैं तो बोट की स्पीड निकालने के लिए क्या करते हैं कि डाउनस्ट्रीम प्लस अपस्ट्रीम को 2 से डिवाइड कर देते हैं। और जब भी करंट या फिर स्ट्रीम की स्पीड निकालते हैं तो डाउनस्ट्रीम में से अपस्ट्रीम घटा के 2 से डिवाइड कर देते हैं। तो यही हमने यहाँ पे किया है, क्योंकि रेशियोज के हमें बताने थे, क्योंकि हमारे पास एग्जैक्ट वैल्यू थी नहीं। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 24। यहाँ पे 24 में क्या कह रहा है, present age of Sunita is 3 times the present age of Neeta, ठीक है। 4 year hence twice the age of Sunita will be the equal to the thrice the age of Neeta, find the present age of Sunita. Sunita की जो प्रेजेंट एज है वो आपको बतानी है। देखो इनको वैल्यूज को इक्वल रख लो। अब देखो मैं मान लेता हूं कि जो नीता की एज है वो x है, ठीक है, तो सुनीता की प्रेजेंट एज क्या आ जाएगी आपकी, मुझे बता दो जल्दी से कितनी आ जाएगी। इसने बोला इसका 3 टाइम होगा यानी 3x हो जाएगी। अब कह रहा है कि 4 साल बाद जो एज है सुनीता की वो ट्वाइस हो जाएगी, to equal to the thrice the age of Neeta. तो यानी कि सुनीता की प्रेजेंट एज कितनी है, 3x है, यानी 4 साल बाद इसमें 4 ऐड कर दो। ये क्या है, ट्वाइस है किसके, नीता की एज 4 साल बाद, तो नीता की अभी x है तो 4 साल बाद यानी x plus 4, और ये कितना 3 टाइम्स इसके, ठीक है, इक्वल हो जाएगी। तो अब ब्रैकेट को सोल्व कर लो, 3 दूनी 6x plus 4 दूनी 8 is equal to 3x plus 4 3 12। तो ये x इधर आएगा माइनस हो जाएगा, 6x में से 3x गए तो कितने बचेंगे 3x, और ये 12 8 यहाँ पे प्लस का इधर आएगा तो माइनस का यानी 4 हो जाएगा। तो x की वैल्यू कितनी आ गई, 4/3 आ गई। हमें प्रेजेंट एज पूछी थी सुनीता की, तो सुनीता कितना है 3x है, तो x की वैल्यू है 4/3, तो 3 से 3 कैंसिल आउट यानी 4 ईयर। तो प्रेजेंट एज क्या आ जाएगी सुनीता की, 4 ईयर हो जाएगी, यानी ऑप्शन नंबर ई आपका राइट आंसर है। तो ये वाला स्टेप आपको लिखना था एग्जाम में और आपका क्वेश्चन सोल्व हो जाता। बताइए यहां तक कोई दिक्कत आपको? नेक्स्ट क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन था। काफी बच्चे इस टॉपिक से डरते हैं, काफी बच्चे इसको स्किप भी कर देते हैं कि क्योंकि ये टॉपिक उनको बहुत ज्यादा एक तो लगता है कि भाई समझ नहीं आएगा, क्योंकि कहीं क्वेश्चन एक कॉन्फिडेंस ही नहीं बन पाता इस क्वेश्चन को करने में, और बल्कि ये वो क्वेश्चन होते हैं जिसमें काफी कम टाइम लगता है। क्वेश्चन में क्या दे रखा है, what will be the probability of choosing one red and one green ball from a basket containing 4 red and 5 green if 2 balls are drawn randomly. तो दो ही बॉल आपको रैंडमली निकालनी है इसके अंदर, तो देखो सबसे पहले क्या करना आपको, यहाँ पे टोटल आपके जो रेड बॉल है कितने, 4 है, तो मान लेते हैं 4 है टोटल है ही आपकी, मानना क्या है इसमें 4C1 हो जाएगा, क्योंकि पहले दो बॉल रैंडमली ड्रॉ किए, 4C1 हो जाएगा क्योंकि एक बॉल निकालेगी। फिर दूसरा आपका ग्रीन में से 5C1, और नीचे टोटल अगर हम बात करें तो कितनी बॉल होगी, 5 4 9, 9 में से कितनी निकालेगी, 2 बॉल निकालेगी, 9C2। ये आपको सोल्व करना था। तो देखो जब भी एक चीज समझना, जिसका C1 नीचे 1 होना वो ऊपर वाली वैल्यू एग्जैक्ट वही लिख दो। क्यों? क्योंकि 4C1 इसको सोल्व करो, 4 में से गया 3, 3 के फैक्टोरियल तक वैल्यू लेके आनी है, तो 3 का फैक्टोरियल नीचे कितना, 4 में से गया 3, ये कट जाएगा एक दूसरे से, तो वही सेम वैल्यू बचती है। जब भी आप देखो ऊपर ये आ रहा है तो 4 और ये 5 हो जाएगा, ठीक है। नीचे वाली वैल्यू को अब यहाँ पे सोल्व करो, 9C2, 9C2 को सोल्व करोगे, 9 में से 2 गए 7, 7 के फैक्टोरियल तक वैल्यू को ले आओ, 9 गुना 8 गुना 7 का फैक्टोरियल, ठीक है। तो यहाँ पे 7 का फैक्टोरियल गुना 2 का फैक्टोरियल, 2 का फैक्टोरियल कितना होता है, 2 गुना 1, 7 से 7 काट दो, 2 चौके 8, 9 चौके 36, यानी 36। तो 4 एकम 4, 4 नीमा 36, यानी 5/9 आपका राइट आंसर हो जाएगा। आपको सीधा ये लिखना था, ये वाला स्टेप लिख के, और इसको 9C2 को आप ओरली कर सकते थे, क्योंकि 9 में से 2 गए 7, 7 से 7 कट जाता, 2 का फैक्टोरियल कितना होता है 2 गुना 8, 9 8 72, 72 में से 2 गए तो 72 को 2 से डिवाइड करोगे 36 हो जाता। तो इस तरीके से आप कर सकते हो, बट इसके लिए प्रैक्टिस जरूरी है, प्रैक्टिस के बिना ये चीजें पॉसिबल नहीं हो पाएंगी। क्लियर है? तो ये 10 अर्थमेटिक के क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे। अब बात करते हैं एक और डीआई की, जो यहाँ पे क्या थी, टेबल बेस्ड डीआई थी। इसमें क्या दे रखा था कि टोटल नंबर ऑफ आइटम्स आपको दे रखे थे, वो दे रखे थे 32,500, ठीक है। और आइटम में सोल्ड करते वेरियस स्टोर्स में दे रखे थे, हर एक स्टोरेज की जो परसेंटेज है रेफ्रिजरेटर के एसीज की वो अलग दे रखी थी, यानी आपको परसेंटेज की वैल्यूज अलग अलग आपको दे रखी थी, यानी एक बार आपको ये सारी चीजें कैलकुलेट करनी पड़ेंगी। क्लियर है? तो परसेंटेज ऑफ पहले आइटम्स दे रखे हैं और फिर उसके अंदर जो भी पर्टिकुलर, जैसे यहाँ पे जो भी टोटल पहले आइटम्स आएंगे उसके परसेंटेज रेफ्रिजरेटर और एसी में डिस्ट्रीब्यूट कर दो और फिर आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है कि नहीं मुझे बता दो, यहाँ तक कोई दिक्कत है? अब इस क्वेश्चन को करने के आपके पास दो मेथड है, या तो आप हर एक क्वेश्चन के साथ इनका डेटा सोल्व कर लो, या फिर आप एक काम करो कि पूरा एक साथ सोल्व कर लो। क्योंकि देखो ये डीआई है, कैलकुलेटिव है, ये चीज 101% श्योर है। अगर आपके पास टाइम कम है तो मैं कहूंगा कि इस डीआई को स्किप कर देते हैं आप। अगर एग्जाम, रियल एग्जाम की बात करें तो इसको स्किप करना ही बेस्ट ऑप्शन है। क्यों है? क्योंकि देखो टोटल आइटम्स दे रखे हैं। अगर मान लेते हैं एक पॉइंट ऑफ व्यू पे, अगर अलग अलग स्टोर्स के आपके पास डेटा दिया होता है ना कि ए में इतने आइटम्स है, बी में इतने हैं, तो ठीक है हम कर लेते, कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि बाद में रेशियो के बेसिस पे निकाल लेते, जैसे सी का 3 7 में डिवाइड करके हम कर लेते, उतना दिक्कत नहीं होता। अब कैलकुलेशन कहां बढ़ गई कि पहले टोटल आइटम्स है तो पहले इनके आइटम्स यहां से निकालो परसेंटेज, यानी ए के टोटल आइटम्स निकालो। जब ए का टोटल निकल गया फिर रेफ्रिजरेटर्स के अलग निकालो, एसी अलग। अगर मान लेते 2-3 स्टोर्स होते तो भी ठीक है, यहाँ पे 6-6 स्टोर्स हैं आपके पास। अब 6 स्टोर्स की कैलकुलेशन करके पूरा डेटा निकालने में कम से कम भी 3 मिनट, मिनिमम 3 मिनट आपको लगती, और उसके बाद भी कोई गारंटी नहीं है कि 3 मिनट में हो जाए, या फिर कैलकुलेशन आपने कोई छोटी सी गड़बड़ कर दी पूरा क्वेश्चन ही गलत।
ठीक है, तो बेस्ट ऑप्शन है कि अगर आपको लगता है कि भाई आपके पास टाइम कम है तो स्किप कर दो। अगर फिर भी लगता है कि यार टाइम तो बस यही क्वेश्चंस बचता है, तो आप इंडिविजुअली क्वेश्चंस पे जाओ। जैसे एक क्वेश्चंस को देखो जिसपे रेशियो बेस्ड क्वेश्चंस निकलते हैं, जैसे रेशियो को वैल्यूज को निकालने में कोई दिक्कत नहीं होती ज्यादा बड़ी, तो उसमें आप रेशियो के बेसिस पे निकालो। ठीक है, तो अब स्टेप टू स्टेप एक एक करके मैं आपको बता देता हूँ। देखो कैलकुलेशन है वो आप खुद कर लेना, क्योंकि हम आपका टाइम वेस्ट नहीं करेंगे ज्यादा। मैं आपको बता दूंगा इसके लिए अप्रोच क्या है, कैलकुलेशन आप कर सकते हो। क्या बोला इसने, What is the ratio of the total number of refrigerator in store B and D together to the total number of AC in the same stores? यानी कि रेफ्रिजरेटर और एसी का रेशियो बताना। अब अगर एक आइटम का रेशियो बताना होता तो दिक्कत नहीं थी। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं स्टोर बी और डी में रेफ्रिजरेटर्स की, बी में अगर मैं बात करूं कि 15% आइटम्स है, ठीक है, टोटल आपको पता है कितने हैं, 32,500 है ना, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूं 32,500 टोटल आइटम्स है। तो यानी कि बी में अगर मैं रेफ्रिजरेटर सबसे पहले मैं बी में निकालूंगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसका 15% निकालना पड़ेगा 32,500 का। अब यहाँ पे जो वैल्यू आएगी 32,500 से, अब मुझे रेफ्रिजरेटर चाहिए, यानी इसका मुझे 55% निकालना पड़ेगा, ठीक है ना। एसी कितना 45, सॉरी बी में है ना, तो इसका 60% निकालना पड़ेगा, 60%, ठीक है। तो ये आ जाते हैं इसके बी के रेफ्रिजरेटर। अब इसी तरीके से आपको डी का निकालना पड़ेगा। डी में कितने दे रखे थे, 28% है, यानी 28 डिवाइड बाय 100 मल्टीप्लाई बाय 32,500। अब डी में रेफ्रिजरेटर कितने हैं मुझे बताइए, डी में रेफ्रिजरेटर है 75%, तो 75% निकाल दो। अब ये देखो, ये जो चीजें है ना, ये सिर्फ कैलकुलेटिव बनाती है आपके, आपको यहाँ पे कैलकुलेशन करनी थी, ठीक है। इन वैल्यूज को यहाँ पे जो भी वैल्यूज आती है उन दोनों का एडिशन करना था। सेम अब आपको क्या करना था कि एसी का निकालना था इन्हीं स्टोर पे, यानी कि ये वाली वैल्यूज को इक्वल टू रख देना था। अब देखो अगर एक पर्टिकुलर एक स्टोर की बात होती, जैसे बी का दे दिया रेफ्रिजरेटर का और डी का दिया, तो हमें दिक्कत नहीं थी। जैसे बी का रेफ्रिजरेटर दे दिया, डी का एसी दे दिया, या बी का एसी दे दिया, या ठीक है, तो हम निकाल लेते हैं। बट इसमें इंडिविजुअली निकालना है तो इसमें लगेगा टाइम बहुत ज्यादा, यानी कैलकुलेशन एक दूसरे को काट पीट के करना पड़ेगा। इसकी मैं पीडीएफ डाल दूंगा, ठीक है, उसमें आप सॉल्यूशन देख लेना। बाकी इसका जो right answer option number D है, मैंने कैलकुलेट कर लिया था ये पूरा, बट टाइम बहुत लगेगा, अब वो टाइम वेस्ट हो गया यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये चीजें यहाँ पे इस तरीके से आपको करना, मैं क्वेश्चन के अप्रोच बता रहा हूँ आपको। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। The total number of items in the store A is what percent of the total number of items in store F? देखो क्या कहा है कि जो टोटल नंबर ऑफ आइटम्स है स्टोर ए में वो कितने परसेंट है टोटल नंबर ऑफ आइटम्स के एफ के। देखो ए में अगर टोटल नंबर ऑफ आइटम्स की बात करें कितना है, 12% है। जस्ट सेकंड, कितने हैं, 12%। और एफ में कितने हैं, एफ में है आपके 20%। तो यहाँ पे कितने हैं, 12 हैं, कितने के, 20% के, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय 100, तो 20 एकम 20, 20 5 100, 12 5 60%, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाता है। तो ये क्वेश्चन करने लायक था। फर्स्ट क्वेश्चन को आप स्किप कर देते तो ज्यादा बेटर रहता, टाइम अगर आपके पास नहीं था तो।
Next, what is the total number of refrigerator in ACE। अब ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा कैलकुलेटिव है, क्योंकि पहले ए के रेफ्रिजरेटर निकालने पड़ेंगे, फिर सी के निकालने पड़ेंगे, फिर ई, फिर उसका टोटल आपको सम करना पड़ेगा। अब इसमें लगेगा आपको टाइम, सीधी बात है, क्योंकि टाइम तो आपको लगना ही है, उसमें तो कोई दिक्कत की बात है नहीं, ठीक है। आप या फिर आप ऐसा भी कर सकते थे कि इसका जैसे ए है ना, तो 12 का 55% निकाल लो, 50% कितना होगा 6, और 10% होगा 1.5, यानी कि 6.6 के अराउंड आपका आ जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको निकाल सकते हो, बट ये फिर टाइम टेकिंग है। तो ACE का आपको इंडिविजुअली निकालना है, इसके PDF में आपको आंसर मिल जाएगा, जिसका एग्जैक्ट आंसर है I think 4000 के अराउंड है, 4030 है या 4030 ही है मे बी, ठीक है। तो देखो मैं बता देता हूं क्योंकि कैलकुलेशन है वो आप कर लोगे। अगर कोई मेथड होता, कोई कॉन्सेप्ट होता, कुछ अप्रोच होती जो मैं आपको शेयर कर देता, तो फिर वो एक अलग चीज हो जाती, ठीक है। Next question, the AC in the store B are what percent of the refrigerator in store F। तो देखो कह रहा है कि जो एसी है स्टोर बी में, तो अब ये कैलकुलेट कर सकते हो क्योंकि इतना बड़ा नहीं है, क्योंकि डिवाइड में करना पड़ेगा। एसी स्टोर बी में अगर हम बात करें 15% है, ठीक है। इसका एसी बोला ना पहले, एसी बोला बी में, तो इसका 40%, 15 का 40% यानी 40/100। अब आप पूछोगे कि मैंने 32,500 क्यों नहीं किया, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, एक बार समझना क्वेश्चन को। बी के अंदर, एफ के अंदर टोटल आइटम है 20, ठीक है, 20% है, और इसका रेफ्रिजरेटर पूछा था ना, इसका 64%, यानी 64/100 is equal to 100 multiply by 100, क्योंकि परसेंटेज निकालनी है, 100 से 100 काट दो, ठीक है, 20 से काटोगे 20 दूनी 40, अब 2 से काट दो इसको 32, 4 से काटोगे 4 8 32 और 25 चौके 100, ठीक है। और अब कोई कट रहा है क्या, नहीं कट रहा, अब मल्टीप्लाई कर दो, 15 5 75, 7 कैरी, 15 दूनी 30, 7 37, अब इसको 8 से डिवाइड कर दो, ठीक है, 8 8 चौके 32, 8 5 40 से जाएगा नहीं, 8 चौके 32, 5 37, और यहाँ पे कितना बचेगा, 8 7 56 होता है, ठीक है। तो यानी 46 पॉइंट समथिंग आएगा, क्योंकि 7 टाइम तो जाएगा नहीं, 55 है, यानी 46.88 है। अब ये इस तरीके से आपको करना था, आपको क्या करना था, सीधा 15 गुना 40, अब डिवाइड बाय 100 भी नहीं करना था क्योंकि नीचे पता है कि आपको परसेंटेज होने गुना 64 गुना 100, बस ये वाला स्टेप आपको लिखना था। अब इसमें क्या है कि टोटल आइटम्स है ना वो सेम है 32,500। अब यहाँ पे मैं दोनों साइड अगर 32,500 लिख भी देता तो हमें पता है कि एट the end ये दोनों कट जाएंगे, ठीक है, तो ये कट जाएंगे तो लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमें परसेंटेज पूछी है ना कि एग्जैक्ट वैल्यू। अगर एग्जैक्ट वैल्यू पूछी होती तो फिर भी हम थोड़ा सोचते इसके बारे में, एट the end फिर हम 32,500 से मल्टीप्लाई करना पड़ता, ठीक है। तो सिर्फ आपको ये स्टेप से इसको सोल्व कर सकते थे, क्लियर है। तो 46.88 आपका आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 30 में देखो आपसे क्या पूछा गया है कि what is the ratio of the number of refrigerator in store C to the refrigerator in store D। अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपके लिए इजी हो जाता है। सी के अंदर रेफ्रिजरेटर, सी के अंदर टोटल आइटम्स कितने हैं, परसेंटेज है 8, तो 32,500 लिखो मत क्योंकि दोनों साइड कट जाएगा, तो ये चीज आपके माइंड में होनी चाहिए। इसमें रेफ्रिजरेटर कितने हैं, 30% है, और परसेंटेज लिखो मत, नीचे डिवाइड बाय 100 दोनों साइड होना है तो लिखना मत उसको, ठीक है, क्योंकि चलो मैं एक बार समझाने के लिए लिख देता हूँ 30%। और इसके अलावा डी की पूछिए ना, डी में टोटल आइटम कितना 28% है, तो 28 है।
ठीक है, उसमें रेफ्रिजरेटर कितना है, 75% है, यानी 75/100। अब आपको पता है दोनों साइड 100 थे तो आपको लिखने की जरूरत नहीं थी इसको। 5 से कैंसिल आउट करते, 5 6 30, 5 से कैंसिल आउट करें 15 5 75। अब 2 से जा रहा है क्या कोई, 2 से जा रहा है, 4 से जा रहा है ना, 4 दूनी 8 और 4 7 28। अब 2 से तो जाएगा नहीं, 6 दूनी 12 और 15 7 105। I think कहीं गड़बड़ तो नहीं की है कोई चीज के लिए। 4 से 28 2 हो गया, 5 6 30, 15 5 75, यहाँ तक तो सही है। डी के अंदर हमें रेफ्रिजरेटर पूछे थे, सी के अंदर भी रेफ्रिजरेटर थे, तो सी के अंदर आपके 8 का 30% कर दिया, डी के अंदर 28 का हमने 75% कर दिया। दिक्कत कहाँ हुई आपके कैलकुलेशन में, तो कोई गड़बड़ नहीं है ना। 5 6 30, 15 5 75, ठीक है। तो यहाँ पे आपका गलती कहाँ हुई, 5 1 5 2, 5 5 25, यहाँ भी सही है। तो यहाँ पे 4 दूनी 8, 4 7 28, 6 दूनी 12, 15 7 105। अच्छा, अभी भी कट रहा है, ये कट रहा है बिल्कुल बिल्कुल, 3 से कटेगा, 3 6 12, 3 3 9 और 1 10, 1 3 5 15, 4 रेशियो 35 आएगा। ठीक है ठीक है, हमने थोड़ा सा यहाँ पे इसको मिस कर दिया। क्लियर है, क्योंकि यहाँ पे देखो पता कैसे लगा ये कि 3 से कटेगा, 2 + 1 3 होते हैं, 5 1 6 होते हैं, तो 3 और 6 डिवाइड हो रहे हैं ना एक दूसरे से, कैंसिल आउट होते हैं, तो इस तरीके से हमें पता लग जाता है कि कोई भी पर्टिकुलर नंबर कितने से डिवाइड होगा। ठीक है, तो ये 4 रेशियो 35। अगर मैं इस पूरी डीआई की बात करूं, एक क्वेश्चन ये करने लायक था, एक ये वाला 2 और ये वाला था टाइम टेकिंग था, छोड़ देते, तीसरा ये था। ये पूरी डीआई, ये एक दो क्वेश्चन डीआई में स्किप करने लायक थे अगर टाइम नहीं था तो, ठीक है, अदरवाइज इसको आप कर सकते हो। हम बात करते हैं इस कैसले डीआई की। कैसले डीआई पूछी गई थी, थोड़ा सा लेवल अच्छा था, ऐसा नहीं कि बिल्कुल ही कि लाइन टू लाइन करते गए तो हम क्वेश्चंस को कर लेते। अगर कैसले डीआई हो जाती तो 5 क्वेश्चंस, जैसे आपका होता है ना कि पजल कर लिया तो 5 क्वेश्चंस आपके बन गए, वही सेम कॉन्सेप्ट इसके साथ था। देखो एक क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, अब इसको थोड़ा सा वेन डायग्राम के थ्रू हम समझेंगे, ठीक है। सबसे पहले क्वेश्चन को रीड कर लो। कह रहा है कि कॉलेज के अंदर 1000 बच्चे हैं, ठीक है, कितने स्टूडेंट्स है, 1000 है, और 1000 बच्चों में से कुछ बच्चे एग्जाम में अपेयर्ड होते हैं, XYZ आपके एग्जाम में, और कुछ एग्जाम में अपेयर्ड ही नहीं होते। अब जो नंबर ऑफ स्टूडेंट है जो अपेयर्ड होते हैं किसी एग्जाम में, वो इक्वल टू है number of student appeared in exam Z only, यानी कि जो अपेयर नहीं होते वो जेड ओनली के इक्वल है। यानी ये वेन डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन है। सबसे पहले हमें वेन डायग्राम यहाँ पे बनाना पड़ेगा, तो तीनों के तीनों बना लो, ठीक है, तीनों के तीनों के बेस्ड यहाँ पे बनाना पड़ेगा XYZ। आप तीनों के तीनों यहाँ पे क्या कर दो, एक नाम दे दो, ठीक है। ये हो गया आपका एक्स है, ये हो जाएगा आपका वाई और ये हो जाएगा आपका जेड, ठीक है। अब स्टेटमेंट को ध्यान से समझना, क्योंकि पूरा एक बार गो थ्रू करके समझ लो कि कहां से स्टार्टिंग करना पड़ेगा। यहाँ पे हमने समझ लिया कि जो इस एग्जाम में अपेयर नहीं होते वो इक्वल होंगे जेड ओनली के, ठीक है। अब नंबर ऑफ स्टूडेंट अपेयर होते हैं एग्जाम वाई अकेले में, वाई में वो कितने हैं, 360, यानी इस पूरे वाई के सर्कल की वैल्यू कितनी दे रखी है, 360 हमें दे रखी है, ठीक है ना। एक जस्ट ए सेकंड, अब यानी कि इस पूरे y की वैल्यू देखिए, इसको लेजर को देखना, पूरे y की वैल्यू, इस पूरे की y की वैल्यू हमें कितनी दे रखी है आपको 360 दे रखी है। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। आगे क्या कह रहा है, ratio number of student appeared in exam in x and y only, यानी x और y, यानी इसको, ठीक है, ये x और y only है, वो क्या है to the number of students appeared in y and z, यानी y और z इनका रेशियो दे रखा है 2:3, ठीक है। आगे बोला कि number of students in exam x and z both is half the number of student in only exam z, यानी z अकेले में जो भी होगा, जितने भी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स अपेयर होंगे x और z में उसके हाफ होंगे। और नंबर ऑफ स्टूडेंट अपेयर होते हैं एग्जाम x only में वो 50% क्या है, ज्यादा है y only से, यानी x only में जो भी स्टूडेंट्स, यानी यहां यहां जितने बच्चे आएंगे वो इससे क्या है, इसके 50% ज्यादा होंगे y only से। और नंबर ऑफ स्टूडेंट है अपेयर्ड होते हैं तीनों एग्जाम में, यानी x y z, यानी इसकी वैल्यू हमें दे दी कि वो 4% हो गए टोटल, यानी 1000 का 4% यानी 40 बच्चे होंगे। नंबर ऑफ स्टूडेंट है y exam only में वो सेम होंगे number of student y and z only. तो देखो स्टेटमेंट को ध्यान से समझना, ठीक है, तो साथ एक एक पॉइंट के साथ चलेंगे। सबसे पहले देखो ये तीनों निकाल लेते हैं, एक बार पेन का कलर देखते हैं चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा, ठीक है, तो इसको कलर करते हैं। अब देखो इसने बोला यहाँ पे एक बार ये वाला स्टेटमेंट देखो कि तीनों एग्जाम में अपेयर होने वाले 4% है टोटल स्टूडेंट्स के, तो टोटल कितना 1000 है, 1000 का 4% निकालने में मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं होगी, ओरली आप बता सकते हो तो सीधा 40 होगा, ठीक है, 40, यानी ये जो वैल्यू है मुझे पता लगी 40 है। क्लियर है इतना, यहां तक समझ आया। अब जो ये रेशियो है ना इसके साथ खेलो, रेशियो क्या दे रखा है, नंबर ऑफ स्टूडेंट है जो अपेयर्ड होते हैं एक्स एंड वाई में only to the Y and Z, यानी एक्स एंड वाई, ठीक है, उसका रेशियो दे रखा है किसके साथ, वाई एंड जेड के साथ। चलो वाई और जेड दोनों इस तरीके से लिख लेते हैं। वो कितना है 2:3, यानी वाई और जेड का जो रेशियो 3x हो गया, इसका क्या कर देते हैं 2x, यानी ये नंबर क्या है 3x है, और y और z का और x और y, यानी ये वाला कितना हो जाएगा आपका 2x हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं, मुझे यहां तक ये चीज बता दो एक बार, यहां तक समझ आया गया कि नहीं मुझे ये बता दो। सबसे पहले मुझे ये पॉइंट समझा दो, अगर ये चीज समझ आ गई ना फिर क्वेश्चन में कुछ नहीं बचेगा। अगर यहां से ये पॉइंट आपको समझ आने लग गए फिर तो क्वेश्चन ये मानो कि आपने स्टार्ट कर ही दिया। अगर ये पॉइंट आपने जब भी रीड किया ना, ये समझ लिए कि कहां से क्या चल रहा है, तो फिर आपके लिए ज्यादा चीजें नहीं रही हैं, ठीक है। इतना समझ आ गया कि नहीं मुझे एक बार ये बता दो। अब देखना इसने कहा कि नंबर ऑफ जो स्टूडेंट है अपेयर्ड होते हैं एक्स एंड जेड बोथ, ठीक है, एक्स और जेड, यहाँ पे ये वाले पॉइंट की बात कर रहा है, वो क्या होंगे, हाफ होंगे नंबर ऑफ स्टूडेंट है ओनली जेड में अपेयर होते हैं। तो देखो अब इसको ओनली जेड को कुछ वैल्यू मान लेते हैं, जैसे मैंने ए मान लिया, तो ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, a/2 हो जाएगी, क्योंकि इसने बोला था कि नंबर ऑफ स्टूडेंट है जो अपेयर्ड होते हैं एक्स और जेड में वो क्या होंगे, हाफ होंगे ओनली जेड से। तो ओनली जेड मैंने ए मान लिया, तो एक्स और जेड वाले कितने हो जाएंगे, a/2 हो जाएंगे। क्लियर है इतना?
आगे देखो, जो नंबर ऑफ स्टूडेंट अपेयर्ड होते हैं एक्स ओनली में, यानी एक्स ओनली यानी इसकी बात हो रही है, वो 50% होंगे वाई ओनली से, तो वाई ओनली से क्या होंगे, वो 50% ज्यादा होंगे। अब आगे देखो, नंबर ऑफ स्टूडेंट अपेयर्ड ये वाला आपका हो गया। नंबर ऑफ स्टूडेंट अपेयर्ड होते हैं वाई एग्जाम ओनली में, वो क्या है, सेम है एज जो वाई और जेड दोनों में मिलके होते हैं। तो वाई और जेड में यहाँ पे देखो, जस्ट सेकंड में एक बार लेजर से समझाता हूँ। इसने बोला है, ये स्टेटमेंट को समझो कि number of students appeared in Y exams only is same, कि वाई अकेले में जो स्टूडेंट अपेयर होंगे वो सेम होंगे जो वाई और जेड में है। तो वाई और जेड में हमें ऑलरेडी पता है कि 3x है, है कि नहीं, तो यानी कि यहां भी 3x ही होंगे, तो यहां पे भी हम मेंशन कर देते कितने होंगे आपके, 3x होंगे। इतना क्लियर है, ये वाला स्टेटमेंट हो गया। अब एक पॉइंट पे हो रहा हो आप, अभी आपको थोड़ी देर पहले मैंने कुछ बोला था कि number of students appeared in X only is 50% more than the Y only। तो Y only का तो हमने अभी निकाल दिया, तो Y only का निकाल दिया, तो अब X only का भी निकाल लो, क्योंकि इससे 50% ज्यादा है, तो यानी 3x का 50% कितना होगा, 1.5, यानी कि 4.5x हो जाएगा। इससे 50% ज्यादा है ना X only, यहाँ पे मेंशन कर रखा है कि 50% ज्यादा है। क्लियर है कि नहीं मुझे बता दो। अगर ये समझ आ गया तो एक पॉइंट और रहता है, अगर वो समझ लो, अब लास्ट पॉइंट है, फिर आपकी पूरा सोल्व हो जाएगा। नंबर ऑफ स्टूडेंट अपेयर्ड नहीं होते किसी भी एग्जाम में, वो इक्वल होंगे किसके, जेड ओनली के। तो जेड ओनली हमने ए माना था, यानी कि अपेयर जो not appeared student है वो ए ही है, not appear यानी ए। क्लियर है कि नहीं यहां तक ये पूरा सोल्व हो गया आपका, इतना आपको समझ आ गया। अगर ये समझ आ गया तो क्वेश्चन खत्म। अब आप पूछोगे क्वेश्चंस कैसे खत्म हो गए, अभी देखो, अभी ऐसे हो जाएगा खत्म। अब आपको पूरा मैंने स्टार्टिंग में याद हो तो मैंने बताया था कि इस पूरे y की वैल्यू कितनी है, 60 है। देखो यहाँ पे मेंशन कर रखा है number of students appeared in y is 360, 360 इसकी पूरे की वैल्यू, तो x की वैल्यू निकाल लो। कैसे निकालोगे, तो इस पूरे y के सर्कल में जो जो जितना जितना आ रहा है ना उसको सबको उठा लो। 40 आ रहा है, प्लस 2x आ रहा है, प्लस 3x आ रहा है, और एक बार फिर से 3x आ रहा है, और इनका सम किसके इक्वल दे रखा है आपको, 360 के इक्वल दे रखा है। तो x की वैल्यू निकाल दो आप यहाँ से, 3 3 6 2 8x, 8x, और ये 40 इधर प्लस का था उधर आएगा माइनस का, यानी 320 हो जाएगा। तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यानी 40 हो जाएगी। तो अगर x की वैल्यू 40 होगी तो अब मुझे ये मत पूछना कि अभी बाकी कैसे निकलेंगे। तो ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, 40 या 120, ये कितनी हो जाएगी 40 या 120, ये कितनी हो जाएगी 40 दूनी 80, ठीक है, ये कितनी हो जाएगी 45 दूनी 90, 90 दूनी कितना हो जाएगा, क्योंकि 45 है पॉइंट कैंसिल आउट करो, 90 90 दूनी 180, यानी x की वैल्यू 180 आ जाएगी। क्लियर है। अब आपको ये माइंड में आ रही होगी कि ए की वैल्यू कैसे निकालेंगे, अभी ए की भी निकाल लेंगे। तो सबसे पहले सभी x को इक्वल रख निकालो पहले, कितना है 3 3 6 2 8 8 4 12, यानी 12.5x है, ठीक है, प्लस 40 है आपके पास, ये 40 भी तो है ना, इसको भी तो काउंट करोगे, ठीक है। तो यानी 12.5x की वैल्यू कितनी थी, अभी अभी देखो, या तो आप टोटल का इनको सम कर लो जो अभी निकाला है, या फिर इससे निकाल सकते हो, बात तो दोनों कंडीशन में एक ही है, ज्यादा कोई बड़ी बात नहीं है। चलो इससे निकाल लेते हैं आपके माइंड के लिए, ठीक है। आपको ये लगेगा कि ये नया स्टेप कहां से आ गया, तो एक काम करते हैं इन सब का सम निकालो जो अभी अपने सोल्व किया था।
120 120 कितना हुआ, 240, 240 प्लस 80 यानी 320, 320 में 80 और जेड ऐड कर दो 400 यानी 500 हो गए, 540 हो गए हमारे पास। तो 540 हो गए प्लस 540 हो गए। अब ये ए कितने हैं, ए एक बार ए यहां आया है, ए बाई 2 है, और एक बार ए और ऐड करना पड़ेगा। अब ये ए कहां से आया, जो बच्चे अपेयर्ड नहीं होते। इसने जो टोटल स्टूडेंट है ना, 1000 में से कुछ बच्चे अपेयर्ड होते हैं और कुछ अपेयर्ड नहीं होते, तो नहीं वाले भी तो हमें ऐड करना पड़ेगा ना। ये 1000 के इक्वल है, तो यानी कि 500 ये जो इधर है, ये इधर क्या करोगे, माइनस में कर दो आप, ठीक है ना, क्लियर है। जस्ट ए सेकेंड, एक बार देख लेते हैं, एडिशन में गड़बड़ लग रही है मुझे, क्योंकि ये 500 आना था, तो यहाँ पे कहाँ पे हो सकता है, एक मिनट चेक करते हैं। 240 और 80 320, 400 500 हो गया, ठीक है। A by 2 5 1000। Just a second, एक बार मैं चेक करता हूँ। हमने क्या किया कि हमने तीनों को दो बार ऐड कर दिया, ठीक है ना, ये ऑल वाला यहाँ पे ऐड नहीं होगा, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। अभी क्यों ऐड नहीं होगा, एक चीज समझो कि हमने क्या किया कि पूरे y वाली जो वैल्यूज थी ना, उनको यहाँ पे जो 40 है ये ऐड नहीं होगा, ये इसमें भी काउंट हो गया, उसमें भी काउंट हो गया, तो सब में नहीं होगा। हम x की वैल्यू ऐड करके यहाँ पे देखो 12.5x की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है। 12.5x की जब मल्टीप्लाई करोगे 40 से तो आपका 500 बन जाएगा, ठीक है। तो अब इसको 1000 के इक्वल रखो, तो ये 40 ऐड नहीं होगा इसके अंदर, क्योंकि ये ऑल में है, ठीक है ना, ये चीज ध्यान रखना। तो यहाँ पे देखो 500 उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो एलसीएम कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा इन तीन का, तो यानी 2a plus a plus 2a is equal to 500, क्योंकि उधर 500 गया था माइनस में, तो यहाँ पे थोड़ा I think cam आएगा, इधर लेफ्ट में कर देता हूं आपके लिए। तो कितना होगा, 5a divided by 2 is equal to 500, clear है। तो 5 से कैंसिल आउट करोगे तो 100 हो जाएगा, तो a की वैल्यू कितनी आ गई, 200 आ गई। अगर a की वैल्यू 200 आ गई यानी ये आ गया 200 और ये वाली वैल्यू आ जाएगी 100, और जो अपेयर्ड नहीं होते वो कितने थे, 200 थे। तो ये आपका पूरा डेटा सोल्व हो गया है। क्लियर है कि नहीं मुझे ये बता दीजिए। यहां तक अगर किसी को कोई डाउट है, कोई भी ऐसी चीज है जो समझ नहीं आई हो, I think ऐसा तो कुछ नहीं है जो अभी रहता होगा, आप इजीली बता सकते हो, ऐसा कुछ भी स्टेप नहीं है जो आपको समझ नहीं आए। अभी देखो इसमें है ना, एक चीज समझ लेना, ये कैसलेट वही बच्चा कर सकता है जो कैसलेट की अच्छी खासी प्रैक्टिस करके गया था, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपने एक दो कैसलेट लगाई है या फिर इजी लेवल की कैसलेट लगाई है उनसे बना लोगे। जिन्होंने वेन डायग्राम पे अच्छी खासी पकड़ बना रखी है, वेन डायग्राम में कभी फंसते नहीं है, वही कर सकते थे इसको। क्योंकि ऐसा नहीं था कि स्टेटमेंट एक साथ आप चल रहे हो कि फ्लो में सारी चीजें सोल्व होती जा रही हैं। स्टेटमेंट को बीच से उठाना पड़ रहा था, एक एक स्टेटमेंट को उठाना पड़ रहा था। और सबसे बड़ी चीज होती है टाइम, स्टेटमेंट को उठाने के साथ टाइम मैटर करता है, जो कि इसके असली डीआई में लगेगा और डेफिनेटली वहां टाइम लगता। और अगर इन एन एवरेज अगर हम बात करें, अच्छी भी प्रैक्टिस की ना, तो कम से कम 3 मिनट तो इस पूरी डीआई को सोल्व करने में आपको लग ही जाते, उसमें तो कोई है ही नहीं। क्लियर है? तो अब क्वेश्चंस इसके ऊपर बेस्ड थे, वो डायरेक्ट बेस्ड क्वेश्चंस थे, ऐसा कुछ नहीं था जो ज्यादा ही आपको कैलकुलेशन करनी पड़े। जैसे पूछ लिया how many students appeared in last in at least 2 exams, ठीक है, यानी एटलीस्ट 2 एग्जाम्स में कितने बच्चे अपेयर्ड हुए थे। तो यानी यहाँ से आपको इस पूरे वेन डायग्राम में देखो एटलीस्ट 2 एग्जाम्स में कितने बच्चे अपेयर्ड हुए थे। तो यहाँ पे आप देख लो, जो भी डेटा आपका आता है आप इजीली बता दो। I think ये एडिशन कर दो, कितना बोला एटलीस्ट 2 अपेयर्ड ना, 2 बोला है तो 2 का ऐड कर दो यहाँ पे 120 80, और ये वाला a/2 वाला है ना, इसको ऐड करके और ये ऑल वाला देख लो। इस बेस पे देखो 5 क्वेश्चन है, डेटा सोल्व कर लिया है। आप मुझे बताओ आप आंसर क्या रहा है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि मैं मेहनत कर रहा हूँ, आप कमेंट सेक्शन में देखते हैं कि कितने बच्चे इसका आंसर करते हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए होमवर्क है, देखते हैं कितना, क्योंकि 5 क्वेश्चन है, क्वेश्चंस मैंने डेटा सोल्व कर दिया, अब सिर्फ आपको क्या करना है, आंसर बताने हैं। और दूसरी चीज, इसका डिस्क्रिप्शन में आपको पीडीएफ मिल जाएगी इसके सॉल्यूशन की, ठीक है ना, कंप्लीट पीडीएफ मिल जाएगी सॉल्यूशन की। आप अगर पूरा पेपर सॉल्यूशन देखना चाहते हो तो वो मिल जाएगा आपको, डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना, ठीक है, तो आपको वहां से मिल जाएगा। या फिर आप Telegram पे मुझे ज्वाइन करके वहां से भी आप इसका डाउनलोड कर सकते हो। क्लियर है? चलिए तो फिर सेशन को एंड करते हैं। देखिए अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक जरूर कर देना, और कमेंट सेक्शन में जो भी डाउट है आप पूछ सकते हो, ठीक है। और वैसे बेसिकली ये चीजें मैं आपको बता दूं, मेमोरी बेस्ड पेपर रहा है, इसमें कोई पर्टिकुलर एक ही शिफ्ट नहीं रही है, जैसे कि एक ही शिफ्ट में सब कुछ आपने कवर अप कर लिया। ओवरऑल इसका ओवरव्यू हमने यहाँ पे पूरा यहाँ पे कवर अप किया है, ठीक है। तो अगर आपके पास भी इस तरीके से क्वेश्चंस रहते हैं, लाइक अगर आपका भी एग्जाम है अपकमिंग डेज में, तो आप मुझे @Sandeep Nehra Telegram पे आप मुझे डायरेक्टली मैसेज करके अपना रिव्यू शेयर कर सकते हो और अपने क्वेश्चंस भी आप शेयर कर सकते हो, ठीक है। और वहां पे जाके हम आपके क्या है कि पूरा का पूरा बाकी बच्चों को एनालिसिस दे पाएंगे और वो भी इन चीजों को समझ पाएंगे। और दूसरी चीज, यहाँ पे आपको फ्री के पीडीएफ मटेरियल भी मिल जाएंगे काफी, जैसे एग्जाम से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है, नोटिफिकेशन आता है, तो आप मुझे डायरेक्टली वहां मैसेज कर दीजिए, तो वहां से हम इजीली कर सकते हैं। या फिर आप एंट्री के जो Telegram ग्रुप है या फिर चैनल है वहां भी आप ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में है। चलिए फिर सेशन को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you and have a good day.